Object identified.
Good morning. आज जो हम लेक्चर करने वाले हैं हमारा डिलीवरी मॉडल्स है, राइट। सो आज हम इस लेक्चर पे फोकस करेंगे cloud computing डिलीवरी मॉडल, जो कि हमारा फर्स्ट चैप्टर का 1.2 पार्ट है। इससे पहले एक चैप्टर हम लोग ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं, राइट। तो इसमें कुछ बेसिक, अ, चीज़ें आज हम पढ़ेंगे, जैसे कि इंट्रोडक्शन, उसके बाद cloud computing, उसके बाद, अ, एट्रीब्यूट्स क्या है, क्या cloud computing के अंदर एट्रीब्यूट्स होते हैं, यानी क्या खासियतें हैं। आप कहें कि कंपोनेंट्स होते हैं, एट्रीब्यूट का मतलब, अ, उसके कंपोनेंट आप कह सकते हैं, राइट। या कंपोनेंट भी ना कहें कि कहें कि आप, अ, अगर माने तो कुछ खासियतें आप, अ, कह सकते हो, आप वहाँ से जो मिलती है स्पेशली cloud से ही मिलती है, राइट। उसके अलावा जो डिलीवरी मॉडल्स हैं तीन हैं हमारे पास, वो हम देखेंगे infrastructure as a service, platform as a service, software as a service और इनमें, अ, कंपैरिजन जो है, राइट। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि, अ, क्या-क्या ऑब्स्टिकल्स यानी कि प्रॉब्लम आती हैं cloud में और क्या-क्या वल्नरेबिलिटीज़ हैं cloud के अंदर। वल्नरेबिलिटीज़ होती हैं वो कमियां जिसकी वजह से हमें cloud पे नुकसान पहुंच सकता है, कोई हमें cloud पे हमारा डेटा हैक कर सकता है, तो उन्हें बोलते हैं वल्नरेबिलिटीज़, यानी कि लूप होल्स, जो कमजोरी है आपकी राइट्स। और cloud को, अ, क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं और क्या प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है। आज, अ, ये कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे। हालांकि, अ, इसका ओवरव्यू पहले चैप्टर में आपको मिल चुका है, आज हम उसे ही थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। तो आइए शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन। जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, cloud computing is a broad term that describe a broad range of services, perhaps that is a reason, uh, there is no size one size fits all definition for this term. So right, uh, last time मैंने आपको, uh, N I, uh, N I S T की डेफिनेशन, जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है वो बताई थी। Instead depending on what services one is describing और what you are talking to, the moni-, uh, moniker terms cloud is often described as a stack as a response to the broad range of services built on top of one another, right. So cloud के बारे में ही आप कुछ भी कह सकते हैं। cloud की डेफिनेशन अलग-अलग हो सकती है, आप इसके, अ, आपके इस्तेमाल या फिर आपके पर्पज़ के हिसाब से आप ये नहीं कह सकते कि cloud यही एक परफेक्ट टर्म है कि, अ, क्योंकि अगर आप मोबाइल में स्टोरेज, अगर आप गूगल, अ, फ़ोटोज़ का एक ऑप्शन आपके मोबाइल में है, होता है, अगर आप उसकी बात करें तो आप कहेंगे कि cloud इस्तेमाल होता है स्टोरेज के लिए, डेटा को सेव करने के लिए। अगर आप बात करें फ्लिपकार्ट के टर्म्स में, अमेजोन के, अमेजोन ई पोर्टल या ई कॉमर्स के टर्म में, तो आप कहेंगे कि जी cloud इस्तेमाल होता है एप्लीकेशन के लिए, एप्लीकेशन को रन कराने के लिए। तो cloud की डेफिनेशन बदल जाती है आपके यूजेस के हिसाब से, राइट। अगर आप हम, अ, अगर हम यहाँ पे एक डेफिनेशन देखें तो अगेन एन आई एस टी की वही डेफिनेशन है जो लास्ट टाइम हम, अ, पढ़ चुके हैं, वही अगेन यहाँ पे मैंने लिखी हुई है। Cloud computing is a model for enabling ubiquitous convenient on demand network access to shared pool of configurable computing resource, right. Computing resource में आपके सर्वर आ जाएंगे, नेटवर्क आ जाएगा, स्टोरेज आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा। The can be that can be rapidly provision, यानी cloud को बहुत ही जल्दी, अ, डिजाइन किया जा सकता है, रेडी किया जा सकता है। आप cloud पे एक सर्वर को 10 मिनट के अंदर रेडी करके पब्लिक कर सकते हैं, यानी पूरी दुनिया उस सर्वर को देख सकती है, उस पर चल रहा एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये cloud का एक बेनिफिट है। हर चीज़ आज की डेट में देखिए इन इमेज में दिखाया गया है आपको इन चीज़ों पे कि आज की डेट में cloud से जुड़ी हुई हो, चाहे वो आपका मोबाइल फ़ोन हो, आप, अ, चाहे लैपटॉप हो आपका, हर चीज़, चाहे वो नेटवर्किंग डिवाइसेस हो, चाहे वो सर्वर हो आपका, चाहे वो डेटा हो, हर चीज़ cloud से जुड़ी हुई है, राइट। इसके बाद आते हैं cloud के डिलीवरी मॉडल। तीन डिलीवरी मॉडल cloud के होते हैं। लास्ट, इस चैप-, लास्ट इस चैप्टर में हमने, अ, डिस्कस किया था। इनमें है cloud computing services range from the satisfying a single functional need of an organization to delivering the entire data center through networks. With cloud computing, innovation is accelerated and the opportunity to focus entirely on the core business operation is enhanced. Right? So cloud की डिलीवरी मॉडल्स का फ़ायदा यह है कि cloud पे जो चीज़ें पड़ी हैं वो cloud अपने आप मैनेज कर रहा है, तो आप अपने बिजनेस पर फोकस कर सकते हैं, बजाय दिन भर आप सर्वर पर फोकस रखें, नज़र रखें कि सर्वर डाउन तो नहीं हो गया, सर्वर रन कर रहा है कि नहीं, राइट, कोई, अ, एरर तो नहीं आ गया, कोई वायरस तो नहीं आ गया, कोई, तो आपको इन चीज़ों की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो ये तीन तरीके के cloud होते हैं, public cloud, private cloud, hybrid cloud. और एक और हमने लास्ट चैप्टर में डिस्कस किया था जो कि कम्युनिटी cloud, राइट। बट, uh, मैं आपको बताया था कि इम्पोर्टेंट ये दो ही होते हैं, प्राइवेट, uh, पब्लिक और प्राइवेट। हाइब्रिड क्या होता है, देखिए हाइब्रिड यहाँ पे बना के दिखाया गया है इन चीज़ों पे, राइट। ये आपका प्राइवेट cloud है और ये आपका पब्लिक cloud है। इन दोनों के बीच में अगर आप ब्रिज बना देते हैं तो एक हाइब्रिड cloud है। ब्रिज का मतलब कि प्राइवेट वाला पब्लिक वाले से कम्युनिकेट कर पाए और पब्लिक वाला प्राइवेट से कम्युनिकेट कर पाए, तो ये एक ब्रिज, अ, बनेगा, तभी ये आपस में बात कर पाएंगे, राइट। एक पुल तो होना चाहिए, अ, ताकि इधर से उधर जाने के लिए और इधर से उधर आने के लिए, तो उसको बोलते हैं हाइब्रिड cloud. हाइब्रिड cloud कुछ नहीं है पर एक कॉम्बिनेशन है प्राइवेट और पब्लिक cloud का, राइट। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, आइए, अ, आप डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आएगा हमारा पब्लिक cloud. पब्लिक cloud क्या है, राइट।
सो, यहाँ पे ये चीज़ें कुछ दी गई हैं जो एक बार पढ़ लेते हैं। The utility model of cloud computing provide easy access to a shared infrastructure, storage as well as other computing resources. Computing resources का मतलब यह है कि cloud computing आपको एक share resource, share resources provide कराता है। अगर आ, आपसे कभी आपको cloud की डेफिनेशन याद नहीं हो रही हो तो आप मतलब आ, बोलना चाहते हो कि cloud क्या है, तो आप ये भी कह सकते हो कि cloud computing is a sharing of resources, right. तो cloud क्या है? Cloud रिसोर्सेज को शेयर करने का ही एक तरीका है जो ये रिसोर्स, रिसोर्सेज क्या हो सकते हैं। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर हो सकता है, राइट। इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या चीज़ें आती हैं, आपको सर्वर आते हैं, स्टोरेज आती हैं, गेटवे आते हैं, और उसके अलावा अंदर जो कंप्यूटिंग रिसोर्सेज यानी कि नेटवर्किंग डिवाइसेस हैं और बाकी चीज़ें भी हो सकती हैं। So these shared resources are hosted in a remote data center and uh, multiple clients can be uh, sorry can gain access to them using the internet, right? इसका मतलब uh, ये है कि cloud जो है वो आप सपोज uh, मैं दिल्ली में बैठा हूँ तो दिल्ली में मैं cloud एक्सेस कर रहा हूँ, पर ये जो डेटा पड़ा हुआ है वो मेरे uh, घर पे या दिल्ली में नहीं पड़ा हुआ है, राइट। या uh, वो सर्वर जो है वो cloud पे पड़ा हुआ है। cloud का जो डेटा सेंटर है वो कहाँ पे है? अमेजॉन जो है, अमेजॉन का डेटा सेंटर मुंबई में है, राइट। तो वो मेरे डेटा मुंबई में जो है पड़ा हुआ है, मुंबई में से मुंबई से मुझे डेटा एक्सेस हो रही है। दिल्ली में मैं बैठा हूँ तो इसका मतलब ये हुआ कि वो रिमोटली आप अपने डेटा सेंटर को एक्सेस कर रहे हैं और इसकी हेल्प और किसकी हेल्प से कर रहे हैं आप? इंटरनेट की हेल्प से, राइट। मैंने आपको पहले ही बताया था कि cloud को एक्सेस करने के लिए एक ही रिक्वायरमेंट है और वो है इंटरनेट। आप इंटरनेट के पास हैं, आपके पास इंटरनेट है तो cloud को एक्सेस कर सकते हैं कहीं भी बैठ के। तो जो वो आज शेयर्ड रिसोर्सेस हैं वो आप बैठे बैठे कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, राइट। उसके बाद जो है मल्टीपल क्लाइंट का मतलब है जो आ, मैं हूँ, मैं क्लाइंट हूँ, मैं आ, जैसे हज़ारों लाखों कस्टमर हैं जो उसको एक्सेस कर रहे हैं इंटरनेट की हेल्प से, राइट। उसके बाद स्केलेबिलिटी एंड कॉस्ट इफेक्टिव और the major advantages of a public cloud. Public cloud के cloud पे स्केलेबिलिटी एक बड़ा बेनिफिट है जो कास्ट इफेक्टिवनेस ऑब्वियसली ये सस्ता होता है, प्राइवेट cloud है या हाइब्रिड cloud है या अंदर uh, जो सर्विसेज हैं, राइट। तो स्केलेबिलिटी का मतलब क्या है? स्केलेबिलिटी से मतलब यह है कि अगर आप आज आपको चार सर्वर की ज़रूरत है, आप चार रखिए, फ्यूचर में आपकी रिक्वायरमेंट बढ़ के के चार से आठ हो जाती है बढ़ कर के आपकी रिक्वायरमेंट, तो आप आठ सर्वर ले सकते हैं cloud से, और वो भी फिर आप आठ दिन के लिए पैसा दीजिए। ज़रूरत ज़रूरी नहीं है कि आपने आठ सर्वर ली है तो हम अब चार वापस नहीं कर सकते। आप कहते हो कि मुझे आठ सर्वर की ज़रूरत है लेकिन सिर्फ चार दिन के लिए, वो इसलिए क्योंकि मैं एक सेल लगा रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि इस सेल के अंदर ज़्यादा कस्टमर आएंगे तो मुझे ज़्यादा सर्वर की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप सिर्फ चार दिन के लिए चार एक्स्ट्रा सर्वर लेंगे, राइट। उसके बाद उन्हें वापस कर देंगे, तो आपको जो भी पे करना पड़ेगा वो सिर्फ चार दिन के लिए पे करना पड़ेगा जो भी आपने यूज किया है, राइट। तो इसलिए इसी के लिए जो है cloud बहुत सस्ता पड़ता है और cloud की सर्विसेज बहुत सस्ती है इन कंपैरिजन टू कि आप खुद के सर्वर ख़रीदें, ख़रीद के लगाएं और उस पर अपनी एप्लीकेशन रन कराएं, राइट। तो पब्लिक cloud के एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने आपको बताया था कि अमेजन जो है, अमेजन जो एक वेब सर्विसेज या माइक्रोसॉफ्ट एज्योर देख लें आप, या Google cloud platform, Alibaba cloud cloud platform है, या आईबीएम cloud है, ये कुछ एग्जांपल्स हैं पब्लिक cloud के, राइट। सो नेक्स्ट पे चलते हैं। इसके अलावा जो हमारा प्राइवेट cloud है की बात करें तो प्राइवेट cloud का भी हो सकता है किसी भी कंपनी का खुद का cloud हो सकता है जो प्राइवेट cloud होगा, यानी वो सिर्फ वहीं कंपनी के एम्प्लॉय या कंपनी के जो मैनेजमेंट है सिर्फ वो उसको एक्सेस कर पाएगी, right. Provisioning of infrastructure for controlled access by a single organization, providing controlled uh, access to restricted data and information for a new organizations in a closed network format is referred to as private cloud. तो इसका मतलब ये सिंगल ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ देखिए जो यहाँ पे लिखा हुआ है एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन, राइट। ऑर्गेनाइजेशन उसमें अपने लिए एक अपना cloud बनाया सिर्फ अपने इस्तेमाल के लिए, उसे आप कहोगे प्राइवेट cloud, राइट। तो ये कुछ ऐसा है जैसे कि आप अगर आपने कहीं घूमने जाना है तो क्या क-, आप क्या करते हो, आपकी एक हो-, आप एक होटल लेते हो, उस पर आपका एक कमरा बुक कर लेते हो जो तीन या चार दिन के लिए। लेकिन जो पैसे वाले लोग हैं वो प्राइवेसी चाहते हैं तो अपने फार्म हाउस लेते हैं, उनके पर्सनल फार्म हाउस ख़रीदते हैं और अपनी छुट्टियां एंजॉय करते हैं, अपने फार्म हाउस में जाते हैं। तो लेकिन उसका खर्चा भी बहुत ज़्यादा होता है। फार्म हाउस में आप चार दिन घूमने जा रहे हो तो आपको उसकी मेंटेनेंस साल भर करनी पड़ेगी। जो प्राइवेट cloud की ऐसा ही है कुछ, जब आप प्राइवेसी चाहते हो एक बड़े लेवल की, हाई लेवल की, या प्राइवेसी चाहते हो तो आप अपना डेटा कहीं पर भी शेयर करना नहीं चाहते हो तो आप अपना खुद का प्राइवेट cloud बनाते हो जो सिर्फ आपके इस्तेमाल के लिए होता है, कि आपसे मतलब है कि इसमें मेरा, आ, मेरी कंपनी का ही डेटा रहेगा, राइट। तो कंपनी अपने प्राइवेट cloud बनाती है जिसमें उसकी बहुत ही कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन जो वो नहीं चाहती है कि आ, मैं इसे कहीं भी किसी भी हाल में शेयर करूं, कहीं और स्टोर करूं। तो ऐसे केसेस में वो क्या करेंगे, वो अपने खुद के प्राइवेट cloud डेवलप करेंगे और उस पर अपनी वो इन्फॉर्मेशन सेव रखेंगे और फिर उसको cloud पे रखेंगे, रखने का जो है बेनिफिट ये है रखेंगे। तो cloud का cloud पे रखने का बेनिफिट ये है कि वो उसे एक्सेस कहीं से भी कर सकते हैं। अगर आप कंपनी का मालिक मीटिंग के लिए अमेरिका गया हुआ है और उसे डेटा एक्सेस करना है तो अपने डेटा को एक्सेस कर सकता है प्राइवेट cloud की, प्राइवेट cloud से। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो प्राइवेट cloud भी बना बना के रखती हैं ताकि उनका खुद का डेटा जो है इमरजेंसी के केस में उनके पास हो और वो उसे एक्सेस कर सकें, right. All business unit within the organization can access the cloud without having to build their own infrastructure. So right, तो प्राइवेट cloud के अंदर आप कंपनी के जितनी यूनिट से आज जितने ऑर्गेनाइजेशन हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, कब सपोज कंपनी की एक ब्रांच मुंबई में है और और एक बेंगलोर में है, एक दुबई में है, तो एक सऊदी में है और एक आ, आपकी यूएसए में है। तो ये सभी ब्रांचेस आपका आप में आपस में जो आ, वो डेटा जो है वो प्राइवेट cloud में पड़ा है, उसे एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन ये उस कंपनी की एक एम्प्लॉय के अलावा, उस कंपनी की ब्रांचेस के अलावा कोई उसे एक्सेस नहीं कर सकता। तो ये प्राइवेट cloud की खासियतें हैं। हाईली सिक्योर्ड होता है, तीनों की तीनों ही cloud में पब्लिक, प्राइवेट और हाइब्रिड में सबसे ज़्यादा सिक्योर जो होता है वो प्राइवेट cloud होता है, राइट। और ये एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है, उसके पास उसके पर्पज़ के लिए ही बनाया जाता है, राइट। इसके बाद जो है अगला cloud आता है वो है हाइब्रिड cloud. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये ब्रिज की तरह होता है, पब्लिक और प्राइवेट दोनों के बीच में एक ब्रिज का काम करता है, जैसे जिसकी वजह से पब्लिक cloud प्राइवेट cloud से बात कर पाता है, प्राइवेट cloud से बात आ, बात कर पाता है, राइट। तो एक बार इसका <clears throat> डिफिनीशन पढ़ लेते हैं। As the name implies, a cloud that is a combination of two or more clouds, public cloud, private cloud or community cloud, is called as a hybrid cloud. In a hybrid cloud environment, workloads can be moved between private and the public clouds based on changing computing needs and cost. So this allow enhance flexibility and more option when it comes to data deployment. Right. So right, इसका मतलब यह है कि cloud में आपने अगर अपना प्राइवेट cloud भी बनाया हुआ है, लेकिन प्राइवेट cloud का लिमिटेड ही होगा, प्राइवेट cloud तो लिमिटेड ही होगा जिस हिसाब से आप बनाएंगे, उसके रिसोर्सेस लिमिटेड होंगे, राइट। अब बाकी चीज़ों के लिए अपने पब्लिक cloud से सर्विसेज ले ली, लेकिन आप कहे आ, कहते हो यार कभी-कभी मुझे अपने ऑफिस में बैठ के पब्लिक cloud का डेटा भी एक्सेस करना चाहता हूँ, चाहते हो आ, करना होता है, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा प्राइवेट cloud का डेटा जो है पब्लिक cloud को एक्सेस कर पाए, और पब्लिक cloud का डेटा एक आ, मैं पब्लिक में जो बंदे बैठे हैं या पब्लिक cloud में वो कई बार प्राइवेट से डेटा को निकाल पाएँ, या फिर आप चाहते हैं कि सिर्फ मैं प्राइवेट से पब्लिक को एक्सेस कर सकूं, पर पब्लिक cloud पे पड़ा हुआ जो डेटा है या पब्लिक cloud पे जो क्लाइंट पड़े हुए हैं वो मेरे प्राइवेट पे एक्सेस ना कर पाएँ, जो प्राइवेट डेटा उसको ना कर पाए वो एक्सेस। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। बट हाइब्रिड cloud का पर्पज़ होता है कि कम्युनिकेशन स्टेब्लिश कराना या डेटा को ट्रांसफ़र करना प्राइवेट से पब्लिक पे और पब्लिक से प्राइवेट पे, इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने को कहते हैं हाइब्रिड cloud. ठीक है, यहाँ पे जो डायग्राम है वो भी चीज़ें हैं, आप एक बार समझ सकते हैं, राइट। सो नेक्स्ट है हमारा कम्युनिटी cloud, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो कम्युनिटी cloud है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था, कम्युनिटी cloud ग्रुप के लिए होता है और ऑर्गेनाइजेशन जो, जो सेम तरीके से काम करती हैं। जैसे हॉस्पिटल हैं तो फोर्टिस का ग्रुप है, मणिपाल का ग्रुप है, या और कम बड़े-बड़े ग्रुप्स हैं, वो अगर आपस में कहते हैं कि यार हम सबका एक जैसा है काम है और हमें पेशेंट्स का डेटाबेस मेंटेन रखना है, उनका ब्लड ग्रुप मेंटेन करना है, रिक्वायरमेंट मेंटेन करनी है, तो डॉक्टर की ज़रूरत आपको भी है और हमें भी हो, तो हमें काम करते हैं कि कम्युनिटी cloud बना देते हैं, वहाँ पे सारे रिसोर्सेज पड़े होंगे, मुझे जिस डॉक्टर की ज़रूरत होगी मैं उसे कंसल्ट कर सकता हूँ, बुला सकता हूँ, आपको जिसकी ज़रूरत होगी आप बुला सकते हो। तो ऐसे केसेस में जो कम्युनिटी cloud बनाते हैं और जहाँ पे आपके गोल्स जो हैं वो सेम हैं, राइट, तो आपके जो ऑर्गेनाइजेशन है जो गोल्स हैं और दूसरी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो जो गोल्स हैं वो सेम ही हैं, राइट, दोनों की जब सेम है तो डेफिनेटली वो ऐसे क्रिएट करते हैं। तो एक बार इसका डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। A community cloud is a type of cloud primarily used by a closed group of people और ऑर्गेनाइजेशन। और second, it is a collaborative effort and the hardware infrastructure is mutually shared by two or more organisation from a specific community. तो स्पेसिफिक कम्युनिटी का मतलब ये है, उसका मतलब कम स्पेसिफिक कम्युनिटी का मतलब ये होगा वो इस पैसिफिक यानी हॉस्पिटल का ग्रुप हो सकता है, यूनिवर्सिटीज़ का ग्रुप हो सकता है, या फिर वो किसी एफ एम सी जी का कंपनी का ग्रुप हो सकता है, वो किसी भी स्पेसिफिक कम्युनिटी का ग्रुप हो सकता है, वो आपस में उस डेटा को शेयर कर सकते हैं, right. It could either be managed or hosted internally within an organization, in the community or by a third party cloud service provider. The infrastructure costs are shared among the community member based on the mutual agreements. तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे कॉस्ट आएगी या cloud में जो खर्चा आएगा वो एक ऑर्गेनाइजेशन आपस में मिलकर उसका खर्चा उठाएँगे, तो इनका खर्चा भी लगभग आधा हो जाएगा या उस या उससे भी कम हो जाएगा। अगर आप चारों मिलके कम्युनिटी cloud में मेरी सर्विसेज ले रही हैं, ऑब्वियसली जो बिल होगा वो चारों में जो है बराबर डिवाइड हो जाएगा। यानी अगर आप हंड्रेड है, हंड्रेड रुपी हंड्रेड सर्वर है तो उसमें पच्चीस पच्चीस पर ऑर्गेनाइजेशन को जो है पे करने पड़ेंगे, यानी पर सर्वर का सपोज यानी कि हंड्रेड रुपी अगर आते हैं उसका बिल तो उसमें पच्चीस पच्चीस पर ऑर्गेनाइजेशन को पे करना पड़ेगा। यानी आ, कहीं ना कहीं आपका खर्चा भी कम हो जाएगा और आपने, आपने जो आपकी जो चीज़ें हैं वो भी आपको बेनिफिट में भी उतना ही मिल जाएगा जितने कि आपको खुद के सर्वर में मिलते हैं। अगर आप अपना cloud बनाते हैं यानी एक सर्विसेज डेडिकेट लेते हो तो कम्युनिटी cloud में आप जो कॉस्ट है वो कम हो जाती है। लेकिन याद रखना कि ये कि यहाँ एक सिक्योरिटी आपको उतनी नहीं मिलेगा जितनी प्राइवेट cloud पे मिलती है, यानी या, या पब्लिक cloud से मिलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका डेटा आप और लोगों के साथ भी शेयर कर रहे हैं, राइट। सो तो आप इनमें सिर्फ वो इंफॉर्मेशन डालेंगे जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है या जिससे आपके बिजनेस को नुकसान नहीं होगा, राइट। तो ये क्लाउड्स की कुछ बातें हैं, राइट।
इसके बाद जो आते हैं एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स का मतलब क्या होता है, कुछ खास चीज़ें जो cloud पे, cloud के काइंड ऑफ कंपोनेंट्स आप कह सकते हैं। When a company decides to move its one or more IT services to the cloud, it incur may benefit including lower capital cost, potential lower operating cost, better support for mobile and remote personnel and IT flexibility. तो ये सारी चीज़ों को नज़र में रखना पड़ता, पड़ता है जब भी कोई कंपनी cloud पे जाना चाहती है तो cloud सस्ता होना चाहिए, ऑपरेटिंग कास्ट कम आनी चाहिए, मुझे सपोर्ट मिलना चाहिए, प्रॉपर रिमोट पर्सनल मतलब जो एम्प्लॉयज़ हैं जो बाहर बैठे हैं, कहीं उस cloud पे से दूर बैठे हैं तो उन्हें प्रॉपरली सपोर्ट मिलना चाहिए। अगर कोई फॉल्ट आ जाता है तो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए मेरी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, राइट। सो cloud की जो ये एट्रीब्यूट्स है उनमें जो मेन एट्रीब्यूट्स है वर्चुअलाइजेशन, ये जो है, right. So virtualization, without virtualization जो है आप cloud को फॉर्म नहीं कर सकते, right. Virtualization forms the core of cloud technology. तो ये एक कोर है, कोर का मतलब एक खास उसका दिल आप कह सकते हैं। cloud बिना वर्चुअलाइजेशन के नहीं बन सकता। जब तक आप अपने हार्डवेयर को वर्चुअलाइज नहीं करोगे आप उस cloud को लेके नहीं जा सकते, right. It refers to the creation of virtual servers, memory, operating system और storage device as opposed to the actual existence of the resources, right. तो इसमें वर्चुअल में सॉरी एक्चुअल में जो वर्चुअलाइजेशन में आप क्या करते हो, आप सर्वर का वर्चुअलाइजेशन करते हो, मेमोरी का वर्चुअलाइजेशन करते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्चुअलाइजेशन करते हो, स्टोरेज डिवाइस का वर्चुअलाइजेशन करते हो, right. In similar terms, virtualization allows one physical computer to run serve, uh, several virtual machines at the same time, correct? So इसमें क्या है आपका कि अगर आप आपने लैपटॉप के ऊपर V M ware work station install कर दिया है तो उस वर्क स्टेशन के ऊपर आप एक ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज और एक या फिर लिनक्स या फिर कोई और विंडो टेन, सेवन या विंडो एक्सपी सब एक साथ चला सकते हो, राइट। वर्क स्टेशन के ऊपर उसमें जो है इन जो भी विंडोज़ का नाम लिया कोई भी चीज़ें आप जो है एक साथ जो है आप चला सकते हो वर्चुअलाइजेशन होने के बाद, राइट। बट अगर आप नॉर्मल लैपटॉप के ऊपर आप कोशिश करें दो विंडो चलाने की या तीन विंडो चलाने की तो जनरली जो है वो प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, राइट। हालांकि वो भी हो सकता है, लेकिन अगर आप वो भी आप कर रहे हैं एक लैपटॉप पे दो विंडो चला रहे हैं तो याद रहे बैकएंड पे जो वर्चुअलाइजेशन अनेबल है, राइट, अनेबल होने के बाद ही आप तभी आप ऐसा कर पा रहे हो, राइट। तो वर्चुअलाइजेशन में फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है कि आप एक ही हार्डवेयर पे आप एक से ज़्यादा ऑपरेटिंग सिस्टम भी चला सकते हो या वर्चुअल मशीन क्रिएट कर सकते हो, राइट। तो वी एम वेयर का जो वर्क स्टेशन आता है, उस पर वर्चुअल मशीन क्रिएट भी कर सकते हैं, राइट। तो उसको अगर आप नहीं मालूम है तो वी एम वेयर के बारे में, तो वर्चुअलाइजेशन के बारे में, तो बहुत जल्दी मैं एक उसकी भी सीरीज अपलोड करने वाला हूँ, राइट। उसके बाद आपको होते हैं, आते हैं मल्टी टेनेंसी। मल्टी टेनेंसी का मतलब है, मैंने आपको पुराने सीरीज में लेक्चर में बताया था कि जो पुराना चैप्टर है मेरा, चैप्टर वन की मल्टी टेनेंसी का मतलब है, जैसे कि आपने एक बिल्डिंग ले ली है, उस बिल्डिंग के अंदर पचास कमरे हैं, फ्लैट बने हुए हैं, तो उसमें हर एक फ्लैट में जो कि हर बंदे को परचेज किया हर बंदे ने, राइट। तो बड़े बड़े बिल्डर जो होते हैं अपार्टमेंट बनाते हैं, एक अपार्टमेंट सेल करते हैं बीस या तीस या पचास लाख का। तो एक वर्चु वर्चुअली में वो क्या है, वो एक मल्टी टेनेंट इन्वायरमेंट है, यानी जिस बंदे ने वो फ्लैट खरीदा है उस फ्लैट का पूरा हक उसका है, उस फ्लैट के अंदर कोई भी नहीं आ सकता उसकी परमिशन के बिना, राइट। तो उस फ्लैट के अंदर वो क्या कर रहा है ये आ, किसी को नहीं पता, किसी को आ, कोई मतलब नहीं है। लेकिन उस फ्लैट में जो उस आ, जैसे पचास बंदे और रह रहे हैं, मीन्स उस अपार्टमेंट में जिनके अपने फ्लैट हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि ये फ्लैट मेरा है, ये बिल्डिंग मेरी है, तो वो उसको एक मालिक की तरह फील करते हैं, ऑब्वियसली, क्योंकि उन्होंने फ्लैट के पैसे दिए हैं, राइट। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी बिल्डिंग उनकी हो गई, लेकिन क्योंकि वो एक मल्टी टेनेंट इन्वायरमेंट है जहाँ पे उन चीज़ों पे जो रिसोर्सेस आपको दिए गए हैं उस पे आपका हक है, उस पे सिक्योरिटी आपकी है। अगर आप अपने फ्लैट पर ताला लगाकर जा, जाते हो तो दूसरा कोई बंदा उसके अंदर नहीं घुस सकता। ये एक multi tenancy kind of environment होता है। तो cloud में भी cloud का जो है एक मल्टी टेनेंसी इन्वायरमेंट है, जहाँ एक हर होस्ट के ऊपर जो है सारी वर्चुअल मशीन बनाई हुई होती हैं और एक वर्चुअल मशीन किसी किसी और कंपनी की हो सकती हैं, एक वर्चुअल मशीन आपकी कंपनी की हो सकती है, राइट। मल्टी टेनेंसी और key common attribute of both cloud, uh, private and uh, public clouds applies to all three services of cloud, SaaS, PaaS and uh, IaaS. Consider an example of a cloud service provider offering storage and backup solution in the cloud. Organization that access these cloud resources are called tenants, and the fact that many such uh, tenant access these common resources give gives rise to the concept of multi-tenant. Perfect, right? तो जैसे कि आपको समझाया गया कि आपको ये होस्ट के ऊपर वर्चुअल मशीन बनी होती है, तो ये आपकी एक दूसरे की दूसरे की या तीसरे की है, और उस मशीन की जो रिसोर्सेस हैं वो होस्ट के जो रिसोर्सेस हैं वो आप सबके बीच में शेयर किया जा रहा है, राइट। अगर उस होस्ट की जो रैम है वो अगर चौंसठ जी बी की हो सकती है तो उसमें उसमें से आठ जी बी उसने आपको दे रखी हो, आठ जी बी दूसरे को दे रखी हो, आठ जी बी जो है किसी और को दे रखी हो, बाकी जो बची हुई और हो ताकि वो फ्यूचर में जो है कभी भी आपकी रिक्वायरमेंट बढ़ सकती है, आपको एलोकेट किया जा सके, राइट। तो मल्टी टेनेंसी जो है एक ऐसा इन्वायरमेंट है जिनमें आपको बहुत सारे यूजर्स हैं और वर्चुअल मशीन है जो कि क्रिएट कर दी जाती है एक होस्ट के ऊपर और हर किसी को राइट दे दी जाती है। तो ये उसको याद रहे कि अगर आप एक होस्ट के ऊपर जो दो वर्चुअल मशीन बनी हुई हैं तो आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकती, राइट।
ऐसा आपको ऐसा फील होगा कि सिर्फ आप आप ही इस होस्ट के ऊपर एग्जिट करते एग्जिस्ट करते हो, राइट, तो कोई और नहीं करता। सो इसका मतलब यह है कि उस बिल्डिंग के अंदर जो भी आ, आ, जो अभी मैंने आपको अपार्टमेंट वाला एग्जांपल दिया, उसमें जो बंदा अपनी फ्लैट के अंदर है उसमें कोई नहीं आ सकता। सो ये किसी को नहीं पता चलेगा। वो ताला लगाकर चार दिन के लिए बाहर जाना चाहता है जा सकता है, या दस दिन के लिए कहीं और जा सकता है। तो उसको पता है कि मेरा जो डेटा है, जो मेरे घर में सामान है वो सेफ़ है, क्योंकि अपार्टमेंट में सीसीटीवी कैमरे लगे हैं, नीचे एक सिक्योरिटी गार्ड बैठता है जो पूछताछ करता है। जाने से पहले तो आपको पता है कि मैं सेफ़ हूँ, राइट। तो मल्टी टेनेंसी इन्वायरमेंट में cloud में आप उतना ही सेफ फील करेंगे जितना आप प्राइवेट cloud में फील करते हो, राइट। मल्टी टेनेंसी जनरली आपका जो होता है ये पब्लिक cloud या एक एट्रीब्यूट है, प्राइवेट cloud का प्राइवेट cloud का नहीं है। प्राइवेट cloud में तो आप ही की कंपनी के सारे डेटा पड़े होते हैं। तो ये जो आ, हम अभी यहाँ पे चीज़ें पढ़ रहे हैं, हालांकि ये वर्चुअलाइजेशन प्राइवेट में भी होता है, पब्लिक में भी होता है, इसके बिना तो cloud बन ही नहीं सकता। पर मल्टी टेनेंसी जो एक फीचर है वो पब्लिक cloud का एक फीचर है, प्राइवेट cloud का फीचर नहीं है, राइट। वो जो नेक्स्ट है, इसके बाद जो नेक्स्ट एट्रीब्यूट है वो है network access. No cloud can exist without a network, यहाँ पे आप देख सकते हैं, करेक्ट। तो ये आपको याद रखना है कि बिना इंटरनेट के आप अपने cloud को एक्सेस नहीं कर सकते, right. Network facilitate the sharing of resources, moving movement of data and integrated functioning of the infrastructure component. These services to be offered over the internet or private network are allowed by network access. तो सिंपल सी बात है कि जो cloud पे जो भी चीज़ें पड़ी हैं, वो जो भी आपका डेटा मूव कराना है, अगर आप चाहते हो कि मेरी एक जीबी की मूवी पड़ी है, मैं cloud पे स्टोर करना चाहता हूँ, तो भी वो इंटरनेट की हेल्प से ही होगा। अगर आपका इंटरनेट चला गया तो आप cloud को एक्सेस नहीं कर सकते, cloud पे जो डेटा पड़ा है उसे एक्सेस नहीं कर सकते। cloud पे अगर कुछ भेजना चाहते हो तो नहीं कर सकते। cloud नेटवर्क एक्सेस होना बहुत ज़रूरी है, हाई स्पीड इंटरनेट होनी ज़रूरी होती है। एक इम्पोर्टेंट फीचर जो है cloud का वो है स्केलेबिलिटी, राइट। यानी अगर आप ज़रूर आपकी ज़रूरत बढ़ जाती है तो cloud पे तो आपको ज़्यादा सर्वर प्रोवाइड कराता है, स्टोरेज प्रोवाइड कराता है। सपोज आपका आपको लगता है कि मेरे लिए पचास जी बी बहुत है स्टोरेज, लेकिन कल को आपको पचास जी बी कम पड़ जाती है तो आप cloud से इंक्रीज कर सकते हो cloud पे। अगर यही एग्जांपल रियल टाइम में लूँ तो पहले जो मोबाइल फ़ोन आते थे उनमें जो इंटरनल मेमोरी होती थी उसमें एक या दो जी बी होती थी इंटरनल मेमोरी। हमें लगता था यार बहुत है दो जी बी तो, लेकिन अभी जो ख़त्म कभी मतलब ख़त्म नहीं होगी। लेकिन आज के डेट में जो मोबाइल आ रहे हैं इस्तेमाल हम करें मैक्सिमम बत्तीस या चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी मिनिमम जो आप जनरली हम यूज करते हैं। और आने वाले टाइम में चौंसठ जी बी भी आपको कम फील होने लगेगा, एक सौ अट्ठाईस जी बी का भी कम फील होगा। लेकिन ऐसा इसमें सॉल्यूशन क्या है? क्या आप अपने मोबाइल की चौंसठ जी बी की मेमोरी को एक सौ अट्ठाईस कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आप वो बात अलग है कि आप उसमें एक मेमोरी कार्ड अलग से लगा लोगे, बट इंटरनल मेमोरी है आपके मोबाइल फ़ोन में वो उतनी ही रहेंगी।
राइट। तो इसमें जो है कि अगर चौंसठ जी बी का वो एक अलग जो मेमोरी है उसमें अलग से, जैसे कि बताया हमने कि वो नहीं कर सकते, अलग से आप मेमोरी लगा सकते हैं लेकिन इंटरनल नहीं होगा। बट आप मोबाइल की इंटरनल मेमोरी जो है नहीं बढ़ा सकते। बट cloud में अगर आपका मोबाइल फ़ोन cloud के थ्रू चल रहा है तो आप चौंसठ से एक सौ अट्ठाईस जी बी भी कर सकते हैं, एक सौ अट्ठाईस से दो सौ छप्पन भी कर सकते हैं, तो दो सौ, टू फिफ्टी सिक्स से आप जो है five hundred and twelve G B भी कर सकते हैं, राइट। तो ये एक cloud का बेनिफिट है। हालांकि मार्केट में ऐसे मोबाइल आ गया है जो cloud के चलते जिनकी स्टोरेज cloud में मेंटेन होती है और सीधा cloud के थ्रू ही सारे काम करता है। उसमें बेनिफिट यह है कि खुद की कोई इंटरनल स्टोरेज नहीं आपको जितनी चाहिए उतनी नहीं होगी, जितनी आपको चाहिए उतनी आप लीजिए। महीने का जो है इसमें दस बीस पचास रुपये का उसका रेंट होता है, आपको उसके लिए देना पड़ता है, राइट। उसके बाद आता है मीटरिंग, मीटरिंग एंड चार्ज बैक। ये cloud का सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आप जितनी देर cloud इस्तेमाल करोगे आपको उतना, अ, सिर्फ उतना ही पैसे देना होगा, राइट। इसका बेस्ट एग्जांपल है कि आपके घर में आ रही इलेक्ट्रिसिटी, आप जितनी बिजली खपत करते हैं, जितनी बिजली आप या इस्तेमाल करते हो, आपके घर में जो चल रहा है एसी या जो भी चीज़ें हैं, बिल आएगा। अगर आप कुछ भी नहीं चला रहे हो, अ, एक हफ्ते के लिए कहीं बाहर गए हो आप, तो ये बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये डिपेंड करता है कि आप कितना इस्तेमाल कर रहे हो। cloud भी ऐसा ही कुछ है कि आपका जितने सर्वर या स्टोरेज जो भी आप जितनी देर के लिए इस्तेमाल करोगे आपका उतना ही बिल आएगा, उससे ज़्यादा नहीं आएगा। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं। मीटरिंग और chargeback in the cloud ecosystem is the type of payment structure through which user can gain unlimited access to all computing resources and yet paid for only their actual usage. This allow the cutting down of access costs that are usually termed as IT overhead cost. तो वहाँ पे क्या है, यानी कि वो सिर्फ उसी चीज़ के लिए पे करना पड़ेगा जि-, जिन्होंने जितनी देर इस्तेमाल किया, जिस चीज़ को, अ, इस्तेमाल किया है। स्टोरेज की चार्जेस, अ, अलग होंगे, सर्वर के चार्जेस अलग होंगे, राइट। तो ये चीज़ के चार्जेस डिफाइन हैं, आपको पहले ही बताया जाएगा कि इसका ये चार्ज लगेगा, इसका ये चार्ज लगेगा। तो आपको सर्विसेज लेना चाहते हो तो लीजिए, नहीं लेना चाहते हो तो मत लीजिए, राइट। तो यहाँ पे एक चीज़ और नीचे लिखा गया, this allow the cutting down of excess cost that are usually termed as I T over cost. तो cloud तो, अ, cloud तो जाने से पहले, cloud पे जाने से पहले जनरली क्या होता है कि हज़ारों तरीके के खर्चे होते हैं। अगर आप एक सर्वर आपने अपनी कंपनी में लगाया हुआ है तो ट्वेंटी फोर आवर्स उस पर सर्वर चलाना पड़ता था, उसकी बिजली की खर्च होती थी, एसी लगाने पड़ते थे सर्वर के लिए, तो एसी का खर्चा आता था, एम्प्लॉय रखना पड़ता, सुबह से शाम उसको देख रेख करनी पड़ती थी। सर्वर में कोई ख़राबी आ जाए तो उसे सही, आ, सही करे तो उसका खर्च आता था। लेकिन cloud पे जाने से ये सारे खर्चे ख़त्म हो जाएँ, हो गए। ना तो आपको एसी लगाने की ज़रूरत है, ना आपको बंदा बैठाने की ज़रूरत है, ना ही आपको बिजली का खर्च देना है। बस उसको उस पर जो है, अ, उतना पे करना है जितनी देर आपने सर्वर को इस्तेमाल किया है। तो cloud में क्लाउड्स के जो है आपके खर्चे लगभग नाइन्टी परसेंट कम हो, हो जाते हैं, राइट। तो अगर आप किसी चीज़ के लिए पहले आपकी हंड्रेड खर्चा आता था तो cloud पे इस्तेमाल करने पे उसका खर्चा भी आपको टेन रह जाता है, राइट। इसके बाद cloud computing स्टैक की अगर हम बात करें या लेयर्स की बात करें तो लोअर लेवल जो लेयर होती हैं वो है नेटवर्क लेयर। उसके बाद इंफ्रा हमारा आ जाता है जिसमें फिजिकल रिसोर्सेस हैं। उन फिजिकल रिसोर्सेज के ऊपर हम वर्चुअल हार्डवेयर क्रिएट करते हैं, सर्विस सर्वर्स क्रिएट करते हैं, उसके ऊपर प्लेटफॉर्म आ जाता है, प्लेटफॉर्म के ऊपर एप्लीकेशन आ जाती हैं और उन्हें एप्लीकेशंस को हमारे क्ला, क्लाइंट जो हैं एक्सेस करते हैं। तो ये एक स्टैक का लेयर्स हैं, राइट। सो इनको ज़्यादा बहुत ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको मालूम होना चाहिए कि लोअर लेवल पे नेटवर्क उतना, टॉप लेवल पे मेरा जो क्लाइंट होता है तो ये जो जाएगा ये नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा, राइट, यानी बॉटम टू टॉप जाएगा। तो बॉटम लेयर जो होती है वो नेटवर्क होती है, टॉप लेयर क्लाइंट की होती है, क्लाइंट से नीचे एप्लीकेशंस होती है जिसे क्लाइंट एक्सेस कर रहा होता है। एप्लीकेशन जो रन करती हो वो प्लेटफॉर्म पर रन करती हैं, जो जावा प्लेटफॉर्म हो सकता है, विंडोज़ प्लेटफॉर्म हो सकता है, और जो वो प्लेटफॉर्म जो है वो वर्चुअल मशीन पर रन करता है, यानी वर्चुअल मशीन जो है मेरी वो इंफ्रा का एक पार्ट है, राइट। तो ये मेरे cloud स्टैक जो है आपको समझ आ गया होगा, I hope. उसके बाद नेक्स्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस। ये क्या है, राइट। ये सर्विस मॉडल है ये cloud के, ये हमने पिछले चैप्टर में भी डिस्कस किया, राइट। एक दोबारा एक बार दोबारा इसे थोड़ा डिटेल में हम इसे डिस्कस कर लेते हैं। Infrastructure as a service forms the base of the cloud computing stacks. The service offers the ability to provision servers, storage, networking and other basic computing infrastructure resources through the internet and as required. Since the IaaS जो infrastructure service है cloud delivery model eliminates the need to invest in hardware. It is a perfect solution for startup and for organization that deal with extreme spike and through the uses, right. इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि cloud computing जो है स्टैक के अंदर infrastructure as a service lower level पे आता है। यानी ये जो आप देख आपने देखा था वहाँ पे कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो, यानी ये नीचे की लेयर पे आता है, राइट, जिसमें आप इंफ्रा प्रोवाइड कराते हो। इंफ्रा के अंदर आपने सर्वर आ जाते हैं, विंडो पर आ, हो सकता है, लिनक्स पर हो सकता है, उबंटू सर्वर हो, हो सकता है, रेड हैट सर्वर हो सकता है। स्टोरेज तरह तरह की स्टोरेज आपको मिल आ, मिलेंगी, सॉलिड स्टेट ड्राइव आपको मिल जाएंगे, एच डी आपको मिल जाएंगे, मैग्नेटिक डिस्क आपको मिलेंगी, नेटवर्किंग डिवाइसेस आपको cloud में प्रोवाइड कर जो किए जाते हैं, राउटर्स, स्विचेस, गेटवे, फायरवॉल, ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाती है। अगर आप ये सारी चीज़ों का बेनिफिट ये है कि अब आपको पहले जो सर्वर ख़रीदने पड़ते थे, हार्डवेयर आपको जो ख़रीदने पड़ते थे, राइट, आपको जो है कुछ नहीं खरीदना होगा उन हार्डवेयर को रखने के लिए जो जगह की ज़रूरत पड़ती थी, अब आपको वो भी, उसकी भी ज़रूरत नहीं है। यानी कि cloud का सबसे अच्छा बेनिफिट जो हो रहा है वो स्टार्टअप को हो रहा है, जिसके पास बजट कम है, पैसा कम है, लेकिन वो अपना खुद का बिजनेस करना चाहता है। आज की डेट में cloud के वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं, because cloud के में उन्हें सिर्फ थोड़े से पैसे में वो अपना बिजनेस स्टार्टअप कर रहे हैं। हिंदुस्तान के अंदर वो है, ओला है, ओला कैब की जो सर्विसेज आई हैं, जोमेटो की जो सर्विसेज हैं आपकी, और छोटी छोटी सर्विसेज हैं जैसे कि आप ग्रॉसरीज सर्विसेज आई हैं, बिग बास्केट है, इस तरह की जो सर्विसेज हैं, ये छोटे छोटे स्टार्टअप थे जिन्होंने पहले, जिनके पास बहुत ज़्यादा फंडिंग नहीं थी, लेकिन वो अपना बिजनेस करना चाहते थे, तो उन्होंने cloud पे अपनी एक एप्लीकेशन को डेवलप कराया, cloud पे रन करवाया और दस से बीस या पचास हज़ार में उनकी एप्लीकेशन रेडी हो गई। जब वो धीरे धीरे पॉपुलर हुई तो उन्होंने उस पर ज़्यादा काम करना शुरू किया। तो स्टार्टअप के लिए cloud बहुत अच्छा है और इसमें बहुत अच्छी बात यह है कि एक्सट्रीम स्पाइक एंड थ्रू जो भी हैंडल कर लेता है, यानी अगर आप ज़्यादा लोड आ रहा है तो ये भी हैंडल कर लेगा, क्योंकि ये cloud करेगा, राइट। सो ये आपके लिए ऑटोमेटिकली एक्स्ट्रा सर्वर क्रिएट कर देगा और आपकी जो लॉस हो, आ, हो रहा है वो कम कस्टमर विजिट कर रहे हैं उन सर्वर्स को जो है रिड्यूस भी कर देगा। सिर्फ उस लेवल तक ले जाएगा जहाँ जितनी आपको ज़रूरत होगी। आपको चार चार सर्वर अपन आपने बना रखे हैं लेकिन इस्तेमाल एक ही हो रहा है, तो ज़्यादातर ज़्यादा यूज़र ही नहीं है, तो आपने बाकी तीन सर्वर शट डाउन कर देगा और रेंट आपको नहीं देना पड़ेगा। तो cloud के कुछ बेनिफिट हैं, राइट। तो इंफ्रास्ट्रक्चर एज सर्विस आप ले सकते हैं cloud से, जो cloud पर लेने के लिए इंफ्रा एज ए सर्विस देने के लिए जो टॉप प्लेयर है मार्केट में वो है A W S, Microsoft Azure और गूगल प्लेटफॉर्म, राइट। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा होता है वो है platform as a service. So ये एक बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो डेवलपमेंट का डेवलपमेंट में काम आते हैं, जो नई एप्लीकेशन डिज़ाइन करते हैं, उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। सो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, एक बार पढ़ लेते हैं। जो PaaS is the best fit for organization that are committed to delivery of the web and mobile application within a stipulated time and budget. तो ये जो है यहाँ तक जो भी हमने बताया आपको, वो वही बात है कि जो कंपनी मोबाइल एप्लीकेशन बनाती हैं, नए नए सॉफ्टवेयर क्रिएट करती हैं, उनके लिए एक बेस्ट सर्विसेज है जिसके लिए अलग से कोई हार्डवेयर खरीदने की ज़रूरत नहीं है। सारे platform, Java platform, Windows platform, Ubuntu या फिर जो भी लिनक्स प्लेटफॉर्म, रेड हैट है, उन्हें मिल जाता है cloud से, वो बहुत ही कम कीमत पर, राइट। उसके बाद जो यहाँ आ जाता है, PaaS provider offers a tool kit to build an application and the virtual machine to run it. Application developers can design the functionalities as well as the interface based on their particular needs. तो यहाँ जो है राइट इंफ्रास्ट्रक्चर और एंड्रॉयड एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं तो आपको एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म cloud पे मिल जाएगा। आप सीधा वहाँ पे जाइए, अपने एप्लीकेशन का कोड जो है रन करिए, एप्लीकेशन को बनाइए, उस पर आप पब्लिक कर दीजिए और फिर उसे गूगल पे प्ले स्टोर प्ले स्टोर पे अपलोड कर दीजिए ताकि वो एप्लीकेशन पूरी दुनिया में देख सकें। उसके बाद within twenty to fifty thousand में आप बड़े ही इजीली आप गूगल प्ले पे जो है उसको अपलोड कर सकते हैं, वहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं बहुत ही कम खर्च में, राइट। आपकी एप्लीकेशन दुनिया भर में रन हो जाएंगी, जितना ज़्यादा डाउनलोड होंगे, जितने ज़्यादा लोग उसे रन करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, तो आप उस बेस पे आपको पैसे भी आने आएंगे। सो आप उसके ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, ज़्यादा काम कर सकते हैं और धीरे धीरे अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं। तो प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है इंफ्रा के ऊपर, यानी सबसे नीचे लेयर होती है, उस लेयर की पे प्लेटफॉर्म आता है, राइट। प्लेटफॉर्म होता है जो आपके एप्लीकेशन को रन करने के लिए ज़रूरी है, जैसे कि जावा प्लेटफॉर्म के लिए जावा प्लेटफॉर्म ज़रूरी है, डेटाबेस रन करने के लिए माई एस क्यू एल प्लेटफॉर्म ज़रूरी है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाने के लिए एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म की ज़रूरी है। तो इस तरीके के प्लेटफॉर्म जो आपको मिलते हैं वो cloud पे मिल जाते हैं, राइट। सो नेक्स्ट जो हमारा है, जो तीसरा है सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, इसका जो बड़ा आ, सबसे बड़ा मार्केट प्लेयर है वो है सेल्स फोर्स। तो जो आपके सारे सॉफ्टवेयर सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, यानी कि सारे software as a service, right. So आपको मिल जाते हैं सॉफ्टवेयर सर्विसेज जो आ, सबसे इंपॉर्टेंट है वो C R M customer relationship management या फिर ई आर पी है, एम्प्लॉय रिसोर्स प्लानिंग जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर हैं होते हैं, E R P and C R M. इस तरह के कुछ सॉफ्टवेयर जो है सॉफ्टवेयर एज ए सर्विसेज पर रन करती हैं और डिप्लॉय किए जाते हैं। ऑर्गेनाइजेशन सीधा सी आर एम को cloud को cloud से ले सकती हैं। बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो आई बी एम, ओरेकल के अपने सी आर एम प्रोवाइड कराते हैं। कंपनी का सी आर एम इस्तेमाल करती हैं जो कंपनी को हेडेक नहीं रखती रहती। अपने कस्टमर के डेटाबेस को मैनेज करने के लिए अलग से सर्वर रखने के लिए कोई आ, मतलब अटैक नहीं होती है। तो ये कंपनी अपने आप में हैंडल करती हैं। तो सॉफ्ट सर्विसेज जो होती हैं कंपनियां ऑलरेडी रेडी, जो बिल्कुल एकदम आप ये समझिए कि आजकल जो खाना आता है वो पैकेट में पैक किए हुए आता है, सिर्फ गर्म करके खाइए, पूरा रेडीमेड होता है। कुछ ऐसा ही सब कुछ आपको रेडीमेड मिलेगा cloud पे। कंपनी आपको जो ये सर्विस दे रही हैं, आप सी आ, आप सी आर एम चाहते हो, कंपनी बना आ, कंपनी आ, कंपनी बना बनाया सी आर एम देगी आपको, आप पहले ही आ, पहले से ही उसे इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं, राइट। तो कंपनी आपको जो है ई आर पी प्रोवाइड कराएगी, आप पहले दिन से ही उसे इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। बाकी चीज़ें जो है आप जो है बाकी हेडक जो है आपको कंपनी देखेगी जो आपको ये सर्विस प्रोवाइड करा रही है। इसके लिए आपको पहले से कोई अपफ्रंट इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ेगा, नो अपफ्रंट इन्वेस्टमेंट, यानी कि पहले से कोई लागत आपको जो है नहीं देनी पड़ेगी कि आपको एक जगह लेनी है, सर्वर लगाना है, आपको बड़ा सा डेटा सेंटर बनाना है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ एक सॉफ्टवेयर का पैसा देना देना पड़ेगा जिसमें वो सर्विसेज आप ले रहे हैं, राइट। तो इसके लिए सेल्स फोर सेल्स फोर्स एक कंपनी है जो कि काफ़ी जिसके सॉफ्टवेयर बिकते हैं, सॉफ्टवेयर या सर्विस में जो वो काम करती है, राइट। सो जो नेक्स्ट सर्विसेज है, इसके बाद मैं अगर बात करूँ कंपैरिजन की, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंपैरिजन है, इसमें आप ज़रूर फोकस करिएगा और इसमें याद रखिएगा, राइट। कंपैरिजन क्या है मैं आपको बता दूं, ये कुछ लेयर्स यहाँ पे दिए गए हैं।
जो कि नेटवर्क लेयर्स हैं, स्टोरेज है, हार्डवेयर है, virtualization, server, database, security, run time applications. अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस ले रहे हैं cloud से तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से आप ये जो ग्रे पोर्शन है ये आपका से cloud से लिया हुआ है और जो आपका ये ब्लू पोर्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है ये आप जो है खुद मैनेज करेंगे, राइट। सो और यहाँ पे आपको लिखा भी हुआ है कि मैनेज बाय वेंडर। सो यानी कि एज्योर हो या फिर ए डब्ल्यू एस एज हो, इसको ये मैनेज करेगा। अगर आपने ए डब्ल्यू एस से इंफ्रा एज ए सर्विस को लिया हुआ है तो नेटवर्किंग से लेकर सर्वर तक का जो पार्ट होगा, यानी जो नीचे में जो हार्डवेयर है, यहाँ पे नेटवर्किंग का चीज़ें हैं या फिर जो भी मतलब इसमें जो हार्डवेयर आपको मिलेंगे, राइट, या फिर जो स्टोरेज का पार्ट हो गया, सो यू वो जो है जो नेटवर्किंग स्टोरेज या सर्वर जो हार्डवेयर वाली चीज़ें हैं ये cloud मैनेज करेगा, राइट। तो इसमें जो ऊपर जो उसके ऊपर जो प्लेटफॉर्म और सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो सब आपको खुद संभाल संभालनी होगी, खुद उनकी जो है आपको मैनेज करना होगा, यानी हार्डवेयर आपको मिल जाएगा, उस पर सर्वर अपने ऑपरेटिंग सिस्टम खुद से इंस्टॉल करना होगा और उसमें अपनी एप्लीकेशन जो है खुद रन करानी होगी, राइट। तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए सर्विस की लेयरिंग मॉडल्स है जिसमें आपको ग्रे पोर्शन जो है ये cloud मैनेज, ये जो है cloud मैनेज करेगा, बाकी का जो ब्लू पोर्शन है वो आपको खुद मैनेज करना होगा। यहाँ पे लिखा के भी गया है you managed, यहाँ ग्रे पोर्शन में manage by vendor, right. So ऐसी platform platform as a service में नेटवर्किंग से लेकर के रन टाइम तक, यानी इंफ्रा एज ए सर्विस में बाय डिफ़ॉल्ट जो है इंक्लूड हैं, वो आज वो कौन मैनेज करेगा, राइट। सो ये cloud मैनेज करेगा। मैनेज बाय वेंडर जो ए डब्ल्यू एस हो सकता है, वो एज्योर हो सकता है, गूगल cloud हो सकता है, वो आपका infra as well as platform दोनों चीज़ें मैनेज करेगा। उस प्लेटफॉर्म के ऊपर एप्लीकेशन आप खुद रन करानी है और खुद मैनेज करनी है, तो इस तरह का मॉडल जो होगा वो प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस होगा, राइट। तीसरा जो है देखिए सारी की ग्रे है, यानी कि जो है सब कुछ यहाँ पे जो है cloud मैनेज कर रहा है, यानी कि सेल्सफोर्स जो है इसका प्लेयर है सबसे बड़ा, वो तीनों चीज़ों को मैनेज करके आपको एक पका पका एप्लीकेशन दे देगा। आई मीन मतलब यहाँ पे सब कुछ रेडीमेड है, आपको अपने नाम से बस आप उसको बोलना है कि भाई मेरी कंपनी है IT Academy, आप इस नाम से एक एप्लीकेशन बना दीजिए, वो आपको बना के दे देगा, राइट। ऑब्वियसली जो एप्लीकेशन किसी भी हार्डवेयर पे रन करनी होगी, किसी प्लेटफॉर्म पे रन कर रही होगी या लेकिन आपको जो परेशान जो चीज़ें हैं इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि वो कहाँ पे रन कर रही हैं, किस हार्डवेयर पर या किस प्लेटफॉर्म पे रन कर रही हैं, क्योंकि सब कुछ सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस में सब कुछ cloud वेंडर आपका मैनेज कर, करता है, राइट। तो ये कंपैरिजन भी आपको समझ आ गए होंगे किस लेयर पे मेरे सर्विसेज को इंफ्रा मैं खुद मिलती है और खुद मैनेज करनी होती है, प्लेटफॉर्म में cloud की चीज़ें जो है मैनेज करता है और मुझे क्या मैनेज करना है, और सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस में मुझे कुछ भी मैनेज नहीं करना है, सब कुछ मैनेज करती है तो कंपनी मैनेज करती है। तो ये कंपैरिजन भी आपको आई होप क्लियर हो गया होगा। जो थ्योरी लिखी है यहाँ पढ़ सकते हैं। The cloud has become a universal buzzword And all type of organization are looking at the driving of benefits of the cloud. The first step toward migrating to the cloud is to understand the three service model, uh, delivery models, their capabilities and the limitations. तो मैंने आपको ये समझा दिया है कि इसकी कैपेबिलिटीज़ है, क्या लिमिटेशंस है, क्या बेनिफिट है, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है। तो नेक्स्ट जो हमारा स्लाइड है जो है इसके बाद ये ऑब्स्टेकल्स हैं, क्या आ, क्या मुसीबतें cloud पे आ सकती हैं वो आ, देखता हूँ, राइट, मैं देखता हूँ, राइट। सो इसमें जो है नेक्स्ट पे जो चलते हैं हमारा, तो मैं जो सबसे बड़ा इशू होता है तो वो होता है सिक्योरिटी का। Because जब पब्लिक cloud में आपको नहीं पता चलता है, पता है कि आपके साथ साथ आ, क्योंकि पब्लिक cloud जो है मल्टी टेनेंट इन्वायरमेंट में है, राइट। मैंने आपको बताया है कि वहाँ पे आपके साथ साथ और भी यूजर्स भी होते हैं, जो बात आ, है कि अलग है कि उनके इनका आ, इनका जो अलग जगह पे वो काम कर रहे होते हैं, आपका एक अलग इन्वायरमेंट होता है, आप उनके साथ कम्युनिकेट नहीं कर सकते, बट फिर भी सिक्योरिटी हमेशा एक इशू होता है। वाई because मैं दिल्ली में बैठा हूँ और मेरा डेटा यूएस में सेव है, तो मैं ये गारंटी नहीं ले सकता कि मेरा डेटा जो यूएस में के अंदर है अंदर है वो हंड्रेड परसेंट जो है सिक्योर होगा, क्योंकि डेटा मेरे पास नहीं है। तो मैं ये गारंटी नहीं आ, भी नहीं दे सकता, मैं हंड्रेड परसेंट इस भरोसे के साथ नहीं कह सकता कि अमेजन के डेटा सेंटर में कोई छेड़खानी नहीं कर सकता या हो सकता वहाँ का एम्प्लॉय कुछ गड़बड़ कर दे, या हो सकता है वहाँ का एम्प्लॉय जानबूझकर ऐसा करे, आपके डेटा से छेड़खानी करे, तो ये पॉसिबिलिटी तो रहती है, राइट। तो हमें सबसे बड़ा जो ऑप्टिकल है cloud में, ऑब्स्टिकल है जो cloud में है, तो इससे बड़ा सबके मन में डाउट रहता है सिक्योरिटी को लेकर के, राइट। हालांकि cloud इस बात की गारंटी देता है माइक्रोसॉफ्ट एज्योर और ए डब्ल्यू एस की भाई कि आपका डेटा जो है आपके घर से ज़्यादा सुरक्षित मेरे पास है, या कुछ ऐसा है कि आपका पैसा जो है आपके घर पे आपने रखा हुआ है, आप बोलते हो कि यार यहाँ से भी कोई पैसा को ले सकता है, लेकिन उसमें उससे भी ज़्यादा सिक्योर आपका पैसा जो है आपके बैंक में होता है, राइट। तो आप भी जानते हो कि बैंक में आपका पैसा पड़ा है तो आपका पता है कि वहाँ से चोरी हो ही नहीं सकता, चोरी होगा तब भी जो है बैंक को मुझे देना, बैंक जो है उसको बैंक को मुझे देना पड़ेगा। तो ये कुछ ऐसा ही है कि आपने cloud पे अपना डेटा डाला हुआ है तो आपका डेटा जो है घर से भी ज़्यादा सेफ है और सिक्योर है। cloud के ऊपर तो बात अलग है कि कहीं ना कहीं डाउट आपके मन में हमेशा रहता है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाएगी, हो जाए, राइट। दूसरी जो है वो है adhere to regulatory and compliance measures, right. So यहाँ पे जो है ये देखिए कि इसका मतलब ये है कि रेगुलेटरी कंप्लायंस मेजर अभी हिंदुस्तान के अंदर, जैसे हिंदुस्तान की गवर्नमेंट बोल दिया है कि अगर गूगल ने गूगल पे सर्विस इंडिया में चलानी है, पेमेंट गेटवे इंडिया में चलाना है, तो उसे इंडिया के यूजर्स का डेटा, उनके आधार कार्ड का डेटा इंडिया में ही सेव रखना पड़ेगा। ऐसा गवर्नमेंट ने क्यों कहा? क्योंकि गवर्नमेंट तो किसी भी तरीके का कंप्रोमाइज़ नहीं चाहती है। सिक्योरिटी लेवल पे अगर हिंदुस्तान के कस्टमर का डेटा इंडिया से बाहर जाकर सेव होता है तो कहीं ना कहीं खतरा होता है। हो सकता है कि वो कंपनी जो है अपने फ़ायदे के लिए कस्टमर का डेटा किसी और के साथ शेयर कर दे। तो रेगुलेटरी एंड कंप्लायंस जो भी ये कंपनी है उनकी एक बड़ी ज़रूरी चीज़ें हैं। सो कुछ इंडस्ट्रीज कंट्रीज होती हैं जैसे चाइना और तो वो कहती है कि नहीं, हाँ, अगर आपको मेरा cloud इस्तेमाल करना है तो आपको डेटा जो है cloud जो है वो चाइना के ही डेटा सेंटर में रखना पड़ेगा और उसमें कुछ नहीं हो कर सकते। तो ये कुछ रूल्स रेगुलेशन हैं जो कि हर कंट्री के अपने लोके, लोकेशन वाइज अलग अलग होते हैं, जो आपको उनको भी ध्यान में रखना पड़ेगा और हिसाब से cloud सर्विस प्रोवाइडर को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो इसके बारे में आ, क्या लिखा है एक बार मैं आपको बता देता हूँ। Data in the cloud may be stored in a different location for better performance and to be avoid localized outage. In such cases, apart from the industry specific regulations, location specific compliance measure must also be met, right? तो यहाँ आपको वहाँ की जो कंप्लायंस रूल्स रेगुलेशन है वो मालूम होने चाहिए। सपोज आपने डेटा जो है अमेरिका में भेज दिया पर आपको अमेरिका के रूल्स रेगुलेशन नहीं मालूम है, कल को आप कहते हो कि भाई मेरे आ, को अमेरिका में नहीं रखना, मेरे आ, से गलती हो गई, आप मेरा डेटा जो वापस करके इंडिया में जो है डेटा सेंटर वहाँ पे स्टोर कर दो। वो कहते हैं कि नहीं, अगर आप हमारे यहाँ हमारे यहाँ रूल है कि हमारे रूल के अकॉर्डिंग अगर आप एक बार डेटा अमेरिका में सेव हो गया तो अमेरिका से बाहर नहीं जा सकता, तो आप फंस गए। तो इस तरह की सिचुएशन में तो इस तरह की मतलब जो चीज़ें हैं आपको एक मालूम होनी चाहिए। एक जो बड़ा ही आप कह सकते हैं मेजर ऑब्स्टिकल है cloud में, जो वो वेंडर लॉक इन जो है इनका मतलब ये होता है कि अगर आपने अपना सारा डेटा माइग्रेट करके माइक्रोसॉफ्ट एज्योर पे ट्रांसफ़र कर दिया और फ्यूचर में आप कहते हो कि मुझे माइक्रोसॉफ्ट पर जो है पैसे और महंगा पड़ रहा है और मैं अमेजन पे जाना चाहता हूँ, तो क्या होता है कि आप इतना ईजिली माइग्रेट नहीं कर सकते, because cloud पे में ही आ, कुछ ऑब्स्टिकल होते हैं कि एज्योर आपका डेटा एज्योर पे है तो एज्योर से ए डब्ल्यू एस पे माइग्रेट करने में थोड़े से इशू आते हैं, ए डब्ल्यू एस एज्योर पे आ, आप आ, आप जो है माइग्रेट करने में इशू आते हैं। तो आपके ये चेक करना पड़ेगा कि कुछ जो सर्विसेज हैं मैं ले रहा हूँ ये एज्योर से ले रहा हूँ, क्या वो सर्विसेज मुझे एज्योर ए डब्ल्यू एस पे अवेलेबल है या नहीं है, राइट। सो अगर आप अगर यह है तो क्या ये सर्विसेज फ्यूचर में एज्योर जो है वो एज्योर से ए डब्ल्यू एस पे माइग्रेट की जा सकती है या नहीं, आ, क्या कोई ऐसा लॉ तो नहीं फंस आ रहा है या फंस गया है कि आ, नहीं एक बार आप एज्योर पे जो है अपना अगर डेटाबेस रन करा दिया तो आपका डेटाबेस स्टोर है, आप ये डब्ल्यू एज्योर से जो है ले रहे हो तो आपको माइग्रेट नहीं करेंगे। अगर आप माइग्रेट करना चाहते हो तो आपका एक ही सॉल्यूशन है, पहले उस डेटा को आप, आप अपने किसी हार्ड डिस्क में स्टोर करो और फिर जो है ये डब्ल्यू एस पे अपलोड करो। तो डायरेक्ट जो है आप एज्योर से डब्ल्यू एस पे माइग्रेट नहीं कर सकते। इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपको पहले से मालूम होनी चाहिए, राइट।
क्योंकि cloud में वेंडर लो, वेंडर लोगों की एक सबसे बड़ा इशू है कि अगर मैं अभी एज्योर के साथ चला गया तो फ्यूचर में ए डब्ल्यू एस पे जाने में दिक्कतें आती हैं। ये एट प्रेजेंट जो है एक प्रॉब्लम है, तो आपको बड़े सोच समझ के cloud प्रोवाइडर जो है सेलेक्ट करना होगा कि आप एज्योर के साथ जाना चाहते हैं, ए डब्ल्यू एस के साथ जाना चाहते हैं या फिर गूगल के साथ जाना चाहते हैं आप। तो एक बड़े सोच समझ के जो है आपको जो है डिसाइड करना होगा, राइट। सो your robust S L A must be establish to avoid too much dependence on the cloud service provider. तो मिल जाने के बाद आपको ये परेशानी नहीं होगी, होती, बिकॉज अगर आपको एस एल ए अच्छा, अच्छा मिला हुआ है, कंपनी कहती है कि आपको पूरे साल में पाँच मिनट का जो है डाउन टाइम मिलेगा मेरी तरफ से, तो ऑब्वियसली कंपनी कहीं ना कहीं जो है आपको ये गारंटी दे रही है कि भाई अगर पाँच मिनट से ज़्यादा जो है डाउन होता है तो आपका लॉस उठाऊंगा, आपको कंपनसेट करूंगा, तो आपको उन चीज़ का जो है जो है हर्जाना जो दिया जाएगा, जो भी कंपनसेट आप बोलते हैं, राइट। तो वेंडर जो लॉक इन है इसके लिए एक ज़रूरी है कि एस एल ए आप कंपनी को प्रोवाइड कर रहे कर रहे हो तो अपने सर्विस लेवल एग्रीमेंट जो अच्छे से पड़ा हुआ है और ये आपको पता हो कि क्या रूल्स रेगुलेशन है, कितनी देर में सर्वर डाउन रहेगा तो कंपनी मुझे पे करना पड़ेगा, कंपनी मुझे कंपनसेट देगी, राइट। तो service level agreement different different होते हैं, ये फ्यूचर में भी डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। तो वेंडर ब्लॉक लॉक इन का मतलब है एक बार आप जिस cloud सर्विस प्रोवाइडर से जुड़ गए आप उसके साथ जुड़ गए, आप बात आप बदल नहीं सकते, राइट। तो ये एक प्रॉब्लम भी cloud के साथ होती है। सो नेक्स्ट है इसके बाद जो है ऑब्स्टिकल में अगला जो है lack of performance and up time, right, lack of performance and up time. So देखिए परफॉर्मेंस डिपेंड करती है आपके इंटरनेट पे। अगर आपका इंटरनेट अच्छा नहीं है तो ऑब्वियसली cloud अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, आपको जो आउटपुट हैं वो धीरे मिलेंगे, आपने जो डेटा एक्सेस किया है वो धीरे धीरे रिसीव होगा, तो ये थोड़ी सी परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम आती है। जहाँ तक अप टाइम की बात है तो मैक्सिमम अप टाइम के प्रोवाइड प्रोवाइड कराते हैं आपको, बट गारंटी आप जो है श्योर नहीं कर सकते, right. Will your application perform better in the cloud? Is your cloud service provider promising the maximum up time? These issue must be addressed before moving to the cloud, right. तो आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए हो, या हो सकता है कि आपकी कंपनी में जो सर्वर लगा हुआ है वो बड़ा अच्छा काम कर रहा है, आपको फील नहीं फील ही नहीं हो रहा है कि cloud पे जाने की ज़रूरत है तो आप और ना जाएं। अगर आपके पास सर्वर ऑलरेडी है और cloud पे जाने की ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है तो आप cloud पे मत जाओ। अगर आप जानना चाहते हो हैं कि आपको आप किस केस में जान जाएंगे, अगर आपको ये लगता है कि आपकी cloud पे जो काम ज़्यादा बेहतर हो सकता है, ज़्यादा फास्ट हो सकता है, मेरी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है, तभी आप cloud पे जो है माइग्रेट करें, राइट। उसके अलावा जो है अप टाइम की जो बात है, आपने देखना पड़ेगा कि जो मैं जिस cloud पे जा रहा हूँ उसका बाकी कस्टमर के साथ जो चीज़ें हैं वो कैसे हैं, परफॉर्मेंस है, बाकी जो कस्टमर को ये कितना जो है अप टाइम प्रोवाइड कराता है, उनकी सेटिस्फेक्शन क्या है कस्टमर की, बाकी कस्टमर जो है इस सर्विस से कंपनी से अगर वो सेटिस्फाइड है कि नहीं, ये सारी जो है रिसर्च आपको कर लेना है। अगर कर लिया है पहले आपने तभी आप जो है वहाँ पे अपने डेटा को मूव कर सकते हैं, राइट। उसके बाद आता है network connectivity and bandwidth. So cloud computing expert additional pressures on the internet used by the organization and the bandwidth requirement must be evaluated based on the service used, right. So जैसा कि मैंने आपको बताया कि cloud हाई इंटरनेट स्पीड पे अच्छा चलेगा, तो ये एक अगेन रिक्वायरमेंट है, आपकी मजबूरी है कि आपको कंपनी के लिए एक बढ़िया हाई स्पीड बैंडविड्थ या लीज लाइन लेनी पड़ेगी, तभी आपका cloud जो है प्रॉपरली एक्सेस कर पाओगे। अगर आपकी कंपनी में ज़्यादा एम्प्लॉय हैं तो ऑब्वियसली आपको बैंडविड्थ भी ज़्यादा होनी चाहिए, राइट। तो ये एक इशू है cloud के साथ, ऑब्स्टिकल है कि मुझे हाई स्पीड चाहिए और हाई बैंडविड्थ चाहिए, राइट। उसके बाद ये है कुछ dependency on outside agency. So ये cloud ऑब्वियसली एक ऑब्स्टिकल है कि आप हर चीज़ के लिए एक थर्ड पार्टी पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, क्योंकि आपको अगर ये स्टोरेज चाहिए तो वो अमेजन आपको देगा, आपको सर्वर चाहिए तो अमेजन से आपको लेना आ, लेना है। तो कहीं ना कहीं ये आपके मन में एक डाउट रहता है कि आज जो आज रहता है कि कल को अगर इन लोगों ने कुछ गड़बड़ कर दी तो ये सारी चीज़ें नुकसान हो सकती हैं, कल को इनके किसी बंदे ने डेटा को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो वो मेरी कंपनी का बिजनेस जो है वो ठप हो सकता है, राइट। सो ये डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। cloud पे होने का मतलब है कि सारी चीज़ों को के लिए आप cloud वेंडर पे ही डिपेंड हैं, राइट। तो ये भी कहीं ना कहीं एक प्रेशर रहता है, हालांकि ऐसे कोई ख़तरे वाली बात नहीं है। cloud पे आपका डेटा उतना ही सिक्योर है जितना आप आपका पैसा आपके बैंक में सिक्योर होता है, राइट। नेक्स्ट आपका ये चीज़ें हैं नॉलेज एंड इंटीग्रेशन। तो एक बार इसको देख लेते हैं। Cloud migration process must be done through a well structured procedure which will be explained in detail in the upcoming chapters. With cloud computing, the IT department must be uh, prepared to embrace, embrace the changes in their roles and responsibility, right? ये roles and responsibilities. So देखिए, cloud पे जाने से पहले आप एक आपके एम्प्लॉयज़ को प्रॉपर नॉलेज होना ज़रूरी है कि cloud पे जाने जाते कैसे हैं, माइग्रेट करने के फ़ायदे क्या होंगे, नुकसान क्या होंगे, ये चीज़ें आपको पता होनी ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें आपको पता है तभी आप cloud पे माइग्रेट करें, अगर नहीं पता है तो पहले अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग करवाएं। ए डब्ल्यू एस cloud पे आप जाने वाले हैं उसकी उसको सारे फ़ायदे नुकसान पता करवाएं। एक बार उन सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाए तब उनसे आप उनको आउटपुट लेके कि आप अब आपको लगता है कि इस कंपनी के cloud पे जाना चाहिए। अगर वो कहते हैं कि हाँ हमें काफ़ी सारी फ़ायदे होंगे, हमें समझ आ गई है, तब आप cloud पे जो है माइग्रेट करें, प्रॉपर नॉलेज के साथ माइग्रेट करें। आपको पता होना चाहिए कि फ्यूचर में ये प्रॉब्लम आने पे क्या होता है, ये प्रॉब्लम आने पे क्या करना है, आपको डिजास्टर रिकवरी के बारे में भी पता होना चाहिए, राइट। तो ये cloud की सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए, राइट। सो नेक्स्ट उसके बाद है वल्नरेबिलिटीज़ के बारे में जो है बात करते हैं, राइट।
सो, जो cloud वल्नरेबिलिटीज़ क्या है, वल्नरेबिलिटीज़ का मतलब होता है cloud लूप होल्स, cloud के लूप होल्स, कमजोरियाँ, यानी कमजोरियाँ define, uh, defined as a weakness, right. तो यहाँ पे एक बार पढ़ लेते हैं। Cloud vulnerabilities can be defined as a weakness in any part of the cloud environment and can be used by a potential attackers for personal gain. Some, uh, common vulnerabilities are. तो cloud वल्नरेबिलिटीज क्या है, यहाँ पे चीज़ें हैं कि यानी कि जो कमजोरियाँ हैं, अ, जहाँ से हैकर, अ, जो है आ सकते हैं, हैकर मेरे डेटा को हैक कर सकता है या मेरे सर्वर को डाउन कर सकता है, उस तरह की कमियाँ क्या-क्या हैं वो हमें देखनी पड़ेगी, राइट। तो cloud में जो पहला है, अ, वल्नरेबिलिटीज हैं वो है सेशन राइडिंग। इसका मतलब क्या होता है, right. So when attackers use the information from cookies to perform data theft और any similar cyber crime, it is referred to as a session riding. Tracking, tricking, uh, users into sending, uh, author-, uh, authenticated request to fake website, another form of this, uh, vulnerability, right. तो इसका क्या मतलब है, इसका वेबसाइट, uh, ये वेबसाइट है जो fake website, another form of, uh, this vulnerabilities. तो इसका मतलब यह है सेशन राइडिंग का मतलब कि सपोज आप फ्लिपकार्ट चला रहे हो, आपने Flipkart triple W dot Flipkart dot com, uh, open किया, उसके बाद आपसे कहता है कि लॉगिन पासवर्ड एंटर करिए, लेकिन वो जो पेज लॉगिन, अ, पासवर्ड, अ, जो है पेज आया है वो एक वायरस के थ्रू, अ, आया है। किसी हैकर ने एक पेज, अ, बिल्कुल वैसा है, अ, जैसे आपको नज़र आ रहा है कि फ्लिपकार्ट का होता है, वैसे ही आपका कहता है कि सेम पेज है, आपको जो है अपना लॉगिन पासवर्ड इंटर करके आपने इंटर किया, लेकिन वो इंटर नहीं हुआ। अब आप कहते हो कि यार ये इंटर क्यों नहीं हो रहा है, अ, वो गलत पासवर्ड बता रहा है। आपने दोबारा इंटर किया, आपकी बार आपका असली फ्लिपकार्ट का पेज ओपन हो गया। अब जब आप इंटर करोगे तो लॉगिन, अ, लॉगिन हो जाओगे। इसका मतलब ये कि आप दो जगह लॉगिन हो गए। एक बार जो है, अ, अ, पेज दिखाया था वो फर्स्ट वाला, उस पर आपने, अ, लॉगिन किया, और एक बार जो है आपने दोबारा जब किया तो आपने जो असली फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे जो रियल है उस पर आपने लॉगिन किया। अब ऐसा करने से हुआ कि क्या, अ, क्या हुआ कि हैकर को आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड मालूम चल गया। आपका लॉगिन आउट करने के बाद भी वो दोबारा लॉगिन करके आपकी आईडी पासवर्ड से, अ, की हेल्प से, और अब वो सारी चीज़ें जो है कर सकता है जो आप कर रहे थे, राइट। तो ऐसे, अ, में एक सेशन राइडिंग का तरीका है जो आपके सेशन को पहले ही, अ, इस प्रूफ का, अ, क्या बोलते हैं वो प्रूफ करता है, राइट। इस प्रूफ करता है कि आपकी जो जानकारी जुटाता है, आपकी जो आईडी पासवर्ड जुटाता है वो, अ, जुटाता है, उसके बाद जो सारे काम कर सकता है, साइबर क्राइम कर सकता है, या फिर वो कुकीज़ की हेल्प से आपकी जो, अ, प्रीवियस कुकीज़ की इन्फॉर्मेशन है, आपने कई बार लैपटॉप में फीचर्स, अ, में ये फीचर होता है कि, अ, जैसे कि आपने कई, अ, किसी ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया, पासवर्ड इंटर किया, तो वो आपसे पूछेगा कि आप इस फ्यूचर में सेव करना चाहते हैं आईडी पासवर्ड को, येस कर दिया आपने, तो अब वो जो है आपके कुकीज़ में जो है सेव हो गया।
वो कुकीज़ आपके आ, किसी भी हैकर को मिल जाए मिल गई तो उसने जो है कोई भी आ, कोई एप्लीकेशन के थ्रू, सॉफ्टवेयर के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू आपके कुकीज़ को डाउनलोड कर सकता है और उस कुकीज़ में आपकी जो है इन्फॉर्मेशन जो है पड़ी हुई थी, important information like ID, password, तो उनसे भी वो जो है आपको नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद जो है जो दूसरा चीज़ है, जो दूसरा एक अटैक हो सकता है वो है वर्चुअल मशीन स्कैप के थ्रू हो सकता है। तो any vulnerabilities in the hypervisor. So hypervisor का uh, यहाँ पे क्या uh, होता है, हाइपरवाइजर एक सॉफ्टवेयर है कह सकते हैं, जो कि फर्मवेयर कह सकते हैं, जिसकी uh, जिसकी वजह जिससे वर्चुअलाइजेशन इनेबल होता है। सो वर्चुअलाइजेशन होता है कि हाइपरवाइजर की uh, के फॉर्म में, राइट। तो भी आप आपकी जो मशीन आपको वर्चुअल मशीन बना बनानी है उसके ऊपर अगर आप आपने तो हाइपरवाइजर आपको डालना पड़ेगा। जैसे कि आपके लैपटॉप में वी एम वेयर वर्क स्टेशन वो क्या है, वो एक हाइपरवाइजर है। आप उसे पहले इंस्टॉल करते हो, फिर उसके अंदर एक वर्क स्टेशन के अंदर आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हो। तो हाइपरवाइजर जो है आपको एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराता है, राइट। तो आप आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। तो इसमें क्या है एक बार इसको देख लेते हैं। वर्चुअल मशीन स्कैप का मतलब क्या है। Any vulnerabilities in the hypervisor paves the way for potential attacks on the hypervisor as well for all virtual machine running on the top of it. So this vulnerability uh, through rare still exist, exists uh, and can cause serious damage in the worst cases. तो यहाँ पे अगर आप हाइपरवाइजर पे ही कोई अटैक हो जाए, हाइपरवाइजर में ही कोई वायरस डाल दे, तो हाइपरवाइजर जो है गलत तरीके से काम करने लगेगा और उस पर अब पड़ी हुई वर्चुअल मशीन भी खतरे में आ जाएंगी, राइट। तो एक अटैक हो सकता है हाइपरवाइजर के थ्रू, राइट। फिर आता है इसमें रिलायबिलिटी एंड अवेलेबिलिटी, ये, ये cloud में क्या है, right. So availability of the cloud service directly translate to business value for the client. Now, however, power outage, technical glitch and uh, natural disaster are some common resource that lead to cloud downtime, right. तो ये एक वल्नरेबिलिटी आप कह सकते हैं कि हालांकि ये अटैक से रिलेट नहीं है, बट ये रिलायबिलिटी और अवेलेबिलिटी से रिलेट है कि अगर आप पावर आउटेज वजह से बिजली चली गई या पूरा डेटा सेंटर की और जो मेरा जनरेटर था वो भी काम नहीं कर रहा है, तो मेरा सर्वर डाउन हो सकता है। इसमें आप कोई टेक्निकल फॉल्ट आ गया या कोई वायरस अटैक हो गया, जैसे रैनसमवेयर का अटैक हुआ था दुनिया में, उसकी वजह से निरा जो है सर्वर आउटेज हो सकता है। कोई नेचुरल डिजास्टर आ जाएगा, यानी कोई तूफान आ गया या बाढ़ आ गई, डेटा सेंटर भूकंप, डेटा सेंटर पे जो है उस पास पास में भूकंप आ गया या डेटा सेंटर टूट गया, उसी वजह से जो है भी आपको जो है सर्वर डाउन हो सकता है। तो ये भी कुछ cloud के पे जो है खतरे हैं जो आप कह सकते हैं कि हो सकते हैं, राइट। सो नेक्स्ट जो है हमारा इसके अलावा इनसिक्योर क्रिप्टोग्राफी। इनसिक्योर क्रिप्टोग्राफी यानी सिक्योरिटी जो आप इंक्रिप्शन करते हैं वो अगर आपकी प्रॉपर नहीं है तो आप अटै-, आपका अटैक हो सकता है। अगर हैकर को आपकी क्रिप्टोग्राफी का आइडिया लग गया।
तो ये बंदा जो है आ, ये आ, क्या बोलते हैं इसको, एल्गोरिथम इस्तेमाल कर रहा है कि यही चीज़ें एग्जैक्ट, तो वो जो है डिक्रिप्ट कर सकता है, आपके डेटा को डिक्रिप्ट कर सकता है, आपको पता भी नहीं चलेगा, उस डेटा को वो गलत तरीके से जो है इस्तेमाल करेगा, कर सकता है। तो इनसिक्योर क्रिप्टोग्राफी जो है अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके डेटा जो है इनसिक्योर हो जाता है। तो cloud में हालांकि क्रिप्टोग्राफी की जाती है, वो बहुत हाई लेवल की की जाती है और दो या तीन लेयर की पे ही की जा, पे भी की जाती है, तो वहाँ आपका डेटा जो है सिक्योर होता है। बट यहाँ वल्नरेबिलिटीज़ में इस, इसको लिखने का मतलब यहाँ ये है कि आपने कोई कमज़ोर क्रिप्टोग्राफी इस्तेमाल किया है, आपका डेटा जो है वो इनसिक्योर हो सकता है। इसलिए आपसे कहा जाता है कि पासवर्ड भी जो आप बनाएं वो आप अल्फ़ाबेट प्लस न्यूमेरिक दोनों में मिलकर बनाएं, और उनमें से जो आपका जो स्पेसिफिक कैरेक्टर्स होते हैं जैसे कि एट द रेट हो गया, फिर या हैश हो गया, इस तरह के कुछ चीज़ें भी इस्तेमाल करें ताकि जल्दी से डिक्रिप्ट ना किया जा सके या हैकर को उसका पता ना चल पाए। तो ये क्रिप्टोग्राफी की बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उसके अलावा जो है वो है डेटा पोर्टेबिलिटी। सपोज करो आप अपना डेटा एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हो और अगर आप हैकर को इसकी जानकारी हो गई कि यार ये बंदा अपना डेटा जो है यहाँ से वहाँ मूव कर रहा है और इसका डेटा जो है तीन घंटे तक कंटिन्यूस मूव होगा, तो अगर उस टाइम पे कोई अटैक कर दे या उस टाइम कोई उस मतलब मूव हो रही हो डेटा डेटा पे अटैक करके या जानकारी ले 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 या इसका इंक्रिप्टेड डेटा हैक करने करके डाउनलोड कर लें, तो भी आपको जो है नुकसान हो सकता है, राइट। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं। There may be several reason for an organization to move its data from one cloud service provider to another. तो लेकिन आपको याद रखना है कि जब आपका डेटा मूव हो रहा हो तो ये cloud प्रोवाइडर से दूसरे cloud पे, तो वो सिक्योर होनी चाहिए और इसकी जो है आपकी इंक्रिप्शन टेक्निक प्रॉपर होनी चाहिए, राइट। क्योंकि अगर ये कहीं भी कमज़ोर हो गई, कमज़ोर कमज़ोरी रह गई, कहीं भी वीकनेस रह गई, तो हैकर उस पर अटैक कर सकता है। और वेंडर लॉकिंग जो है इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि अगर ये भी cloud की डिसएडवांटेजेस ही आप कह सकते हैं या कमज़ोरी कह सकते हैं कि ये cloud प्रोवाइडर अगर आपको कोई अच्छी सर्विस नहीं दे रहा है तो आप मजबूर हो जाते हैं उसी के साथ रहने के लिए, क्योंकि cloud पे माइग्रेट करना यानी ए डब्ल्यू एस से एज्योर पे जाना, पूरे डेटा को माइग्रेट करना और पूरे डेटा को एज्योर से ए डब्ल्यू एस पे लेके आना इतना ईजी नहीं है, राइट। तो ये एक जो है ये भी एक वल्नरेबिलिटी है जो आपको इसका ध्यान रखना पड़ेगा, पहले ही सोच समझ के जो है आपको cloud पे सिलेक्ट करना पड़ेगा cloud को, राइट। उसके बाद जो है vendor lock in, right. Do you want to be stuck with one single cloud provider forever? ये कहते हैं कि क्या आप हमेशा के लिए एक ही cloud पे रहना चाहते हैं, भले ही बहुत अच्छा हो बुरा हो। तो इसके लिए आपको बहुत सोच समझ के डिसीजन लेना है कि आपको किस cloud सर्विस प्रोवाइडर की सर्विस लेनी है और किसकी नहीं लेनी है, राइट। उसके बाद है इंटरनेट डिपेंडेंसी।
सो ये एक एबिलिटी है कि ऑब्वियसली जो है एक वीकनेस है कि बिना इंटरनेट के मेरा cloud मिलेगा ही नहीं, मैं cloud की सर्विसेज ले ही नहीं सकता। अगर मैं आ, मेरा डेटा cloud पे पड़ा है, मेरी फ़ोटो फ़ोटोग्राफ्स cloud पे पड़ी है, मेरी मूवी cloud पे पड़ी है, तो तभी चलेगी जब मैं cloud पे या इंटरनेट पे हूँ, राइट। जैसे यूट्यूब है, यूट्यूब पे सारी वीडियोज़ पड़ी हुई है, मेरी ये वीडियो भी यूट्यूब पे आप देख रहे हो, और ये वीडियो आप कैसे देख पा रहे हो? इंटरनेट की हेल्प से देख पा रहे हो, राइट। अगर आपका इंटरनेट चला जाए तो आप बिल्कुल भी नहीं देख पाओगे, क्योंकि इस वीडियो ये वीडियो जो है ये cloud पे पड़ी हुई है। अगर आप वीडियो पे cloud पे ना पड़ी होगी, आपके मेमोरी कार्ड में सेव है, तो आप आपको इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है, बिना इंटरनेट के भी आप इस वीडियो को देख सकते हो, राइट। तो यहाँ पे जो है ये सारी चीज़ें जो cloud पे पड़ी है और वो जो इंटरनेट के थ्रू आप चलेंगी, तो इससे आपको एक बात और समझ आ गई है कि यूट्यूब है जो वो cloud पे चलती है, राइट। इसलिए यूट्यूब पे एक्सेस करने के लिए इंटरनेट ज़रूरी होती है। फेसबुक को चलाना वो चलता है, इसलिए फेसबुक को एक्सेस करने के लिए इंटरनेट की ज़रूरी है। तो जितनी भी एप्लीकेशंस आज के डेट में आप इंटरनेट के थ्रू चलाते हो वो सारे cloud पे रन कर रही हैं, इसी वजह से आप उन्हें चला पाते हो। हो सकता है वो पब्लिक cloud पे हो, हो सकता है कि वो किसी कम्युनिटी cloud पे हो या किसी और चीज़ पे हो, पर ये बात सच है कि वो cloud पे ही होंगी, राइट। उसके बाद नेक्स्ट जो स्लाइड है हमारा cloud चैलेंजेस। तो cloud चैलेंजेस क्या है? एक तो हमारे सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, सबसे बड़ा जैसे कि वल्नरेबिलिटीज जो है वही चैलेंजेस भी है, right. Once the decision to embrace the cloud has been taken, organization must chart out a detailed plan that uh, marks their journey to the cloud, right? Uh, listed below are the top challenges and battled in the cloud environment by the cloud vendor, client as well as the end user. तो cloud पे जाने के टाइम अगर आपने ये फैसला ले लिया है कि cloud पे मुझे जाना है और मुझे इस cloud के साथ जाना है, मुझे ए डब्ल्यू एस के साथ जाना है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे cloud पे जाने के बाद। जैसे कि पहला चैलेंजेस आ सकता है सिक्योरिटी, राइट। सिक्योरिटी का तो आप उसके लिए पहले से रेडी होना पड़ेगा, सारे के सारे जो पैचअप्स हैं वो आपको उस पर इंस्टॉल करने हैं, अपडेट करने हैं, जितने भी उसमें दाव पेचेस हैं आते हैं वो सब आपको अपडेट करने हैं। कोई जो है भी नया वायरस अटैक आया तो उसको आपको एंटीवायरस या उस अटैक को रोकने का लिए फायरवॉल पे आप एनेबल करना पड़ेगा, या उस अटैक को रोकने के लिए ये सारी चीज़ें आपको जो है करनी पड़ेंगी, राइट। तो keeping up with security requirement, तो आपको uh, अपनी सिक्योरिटी को एकदम चुस्त और तंदुरुस्त रखना uh, पड़ेगा, right. Obtaining the obtaining the right knowledge and expertise, right. उसके बाद ये है आपको obtaining the right knowledge and expertise.
उसके बाद जो चैलेंजेस हैं ये है कि आपके cloud पे चले गए तो आपको एम्प्लॉयज़ को प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए कि उस cloud को इस्तेमाल करने की, ऐसा ना हो कि उन्हें पता ही नहीं है कि cloud पे आप हज़ारों चीज़ें कर सकते हैं बट बिना नॉलेज के cloud पे आपके लिए यूजलेस है। तो प्रॉपर नॉलेज होनी ज़रूरी है। आपको इस चैलेंज के को भी एक्सेप्ट करना होगा कि जो cloud पे जाने के बाद आप अपने एम्प्लॉयज़ को day to day monthly basis पे उनकी ट्रेनिंग कराएं या ये जो है आपको कारपोरेट ट्रेनिंग कराएं, उन्हें अपडेट करें cloud की नई नई चीज़ें टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी के ऊपर और उन्हें एक्सपर्ट बनाएं। उसके बाद जो है वो है चूजिंग द राइट वेंडर। तो आपको ये भी पता चलना पता होना चाहिए कि मेरा cloud वेंडर कौन है, क्या ए डब्ल्यू एस अच्छा रहेगा, एज्योर अच्छा रहेगा या फिर गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म अच्छा रहेगा। ये आपको कंपनी की वर्किंग इन्वायरमेंट के हिसाब से देखना पड़ेगा। हो सकता है कि आपकी कंपनी के लिए एज्योर ज़्यादा सूटेबल हो बिकॉज आपकी जो कंपनी में सारे ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो पे हो सकता है। आपकी कंपनी अभी के लिए आपकी कंपनी में ज़्यादा सूटेबल जो है आपका ए डब्ल्यू एस होगा बिकॉज आपका ज़्यादातर काम जो है लिनक्स पे होता है। तो आपको वेंडर सेलेक्ट करते हुए सारी चीज़ों के ध्यान में रखना पड़ेगा, फिर आपका अपना वेंडर एक्ट करना पड़ेगा, सेलेक्ट करना पड़ेगा, राइट। बिकॉज अगर आपने वेंडर गलत वेंडर ले लिया तो आप ये मान के चलिए कि आपको प्रॉपर उसकी फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी प्रॉपर और जैसा कि आप चाहते हैं, राइट। सो जो नेक्स्ट है हमारा वो है डेटा इंटरऑपरेटिबिलिटी एंड पोर्टेबिलिटी। यानी डेटा जो है वो एक टेक्नोलॉजी से दूसरे में या एक सर्वर से दूसरे में, सपोज करिए कि आप आपका डेटा कुछ डेटा और पे पड़ा है जो एक दूसरी और ऑर्गेनाइजेशन है जिसका डेटा ए डब्ल्यू से पड़ा है, तो क्या वो आपस में कम्युनिकेट कर पाएगा, शेयर कर पाएगा, ये सारे चैलेंजेस भी आते हैं, right. So organization expand with the time and uh, their needs changes rapidly, and therefore additional caution must be practiced to avoid choosing a platform technology provider that makes the the organization too dependent on them, right. तो ऐसा ना हो कि आप ना हो कि आपने सपोज ए डब्ल्यू एस पे सारे काम किए और cloud पे आपने ए डब्ल्यू एस पे आपने माइग्रेट कर दिया, लेकिन अब आप एज्योर पे कुछ चीज़ें करना चाहते हैं तो कुछ ना कर पाएँ। ऐसा ना हो कि वो चीज़ें जो आपकी मजबूरी में ए डब्ल्यू एस पे ही आप अब आपको करनी पड़े पड़ेंगी। तो ऐसा डेटा जो है इंटरऑपरेबिलिटी होनी चाहिए, राइट। अगर आपको चाहते हो कि मेरे पचास चीज़ें एज्योर पे चलें और पचास चीज़ें ए डब्ल्यू एस पे चलें तो दोनों आपस में कम्युनिकेट कर सकें, तो वो चीज़ों की आपको जानकारी होनी चाहिए, राइट। इंटरऑपरेटिबिलिटी का मतलब यह है दो डिफरेंट क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर के बीच तालमेल कितना अच्छा है, या डेटा जब मुझे एज्योर से ए डब्ल्यू एस पे भेजना है या ए डब्ल्यू एस से एज्योर पे भेजना है तो कितनी ईजिली जो है जा पाएगा। इन सारी चीज़ों की नॉलेज जो है आपको होनी चाहिए, राइट। नेक्स्ट है हमारा जो है budgeting difficulties while moving to the cloud. अगर आपका बजट नहीं है या फिर आपको लगता है कि ऑलरेडी सारी चीज़ें मेरी बढ़िया चल रही है, cloud पे जाने में मेरे खर्च बढ़ सकते हैं और आप cloud पे मत जाइए। हालांकि ऐसा बहुत रेयर केस में होता है कि नहीं तो केस में होगा, नहीं तो 90% केसेस में cloud पे आपके खर्चे कम हो जाते हैं, कभी बढ़ते नहीं हैं। बट फिर भी आप एक, एक बजट आपकी जो है पास होनी चाहिए कि यार cloud पे जाने के बाद फ्यूचर में मेरे को बंद रखने पड़ेंगे जिन्हें cloud आना होगा।
आ, जिन्हें आप आ, आना cloud पे आना हो चाहिए, पर मेरी कंपनी में तो किसी cloud किसी को cloud आता ही नहीं, तो मेरा खर्चा तो बढ़ जाएगा क्योंकि मुझे cloud के बंदे रखने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें पहले से ही आपको माइंड में होनी चाहिए कि cloud पर जाने से पहले, राइट। तो नेक्स्ट है हमारा प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस की अगर हम आ, बात करें cloud में, right, practical applications of cloud computing. तो नेक्स्ट पे हमारा जो है तो जो है कि रिसोर्स हंग्री एप्लीकेशंस, राइट। तो यानी यूजर्स के लिए बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है, सीपीयू की रिक्वायरमेंट है, मेमोरी की स्टोरेज की, जो हाई डेफिनेशन गेम होते हैं, जो पबजी, आजकल पबजी गेम जो है कि बड़ा ही फेमस हुआ है, हु, हुआ था अभी लास्ट में, तो ऑनलाइन जो कि आज भी चल ही रहा है, तो ऑनलाइन चलता है ये सब चीज़ें, तो पूरी मार्केट में पूरी दुनिया में छाया हुआ है, जो कि एक वो रिसोर्स एप्लीकेशन जो है, बिकॉज वो हाई डेफिनेशन गेम है, पूरी दुनिया उसे इंटरनेट के थ्रू खेल रही है, तो वो cloud पे चलता है। वो जो गेम है वो गेमिंग एप्लीकेशन है, तो cloud पे चलती है, उस तरह के एप्लीकेशन के लिए आप cloud इस्तेमाल करोगे। उसके बाद जो है application with extreme spike and through, तो आपकी कोई भी ऐसी एप्लीकेशन है जो आपके वन लाख कस्टमर एक्सेस कर रहे हैं, कल से वो अचानक दस हज़ार पे आ जाता है, या परसों पचास हज़ार लोग आपके सर्वर को एक्सेस करते हैं, उसके अगले दिन जो है पाँच हज़ार लोगों ने सर्वर को एक्सेस किया, तो इस तरह के कुछ सिचुएशन में आप cloud पे जाना आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि ये आपको नहीं पता है कि कितने आ, कितने सर्वर चाहिए। आज एक सर्वर जो है की ज़रूरत है तो कल को जो है आपकी दो सर्वर की ज़रूरत पड़ सकती है, परसों चार की पड़ सकती है, तो इस तरह से अगले दिन दोबारा एक सर्वर की ज़रूरत पड़ रही है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको पता ही नहीं है कि मैं कितने सर्वर खरीद खरीदूं या कितने ना खरीदूं। तो बेस्ट है आप cloud पे जाइए, अपना आप ऑटो स्केलिंग की हेल्प से आप से जब आपको ज़रूरत पड़ होगी ज़्यादा सर्वर की प्रोवाइड कराएगा, और जब कम की ज़रूरत होगी वो कम सर्वर प्रोवाइड कराएगा, राइट। सो आपके लिए जो इस सिचुएशन में cloud बेस्ट होगा, क्योंकि उसमें ऑटो स्केलिंग की जो है सुविधा होती है। ऑटोमेटिक अगर आप एक लाख कस्टमर इस पर हैं और सडनली इसमें पाँच लाख हो गया तो ऑटो स्केलिंग के थ्रू ऑटोमेटिक इंक्रीज कर देगा उसके अकॉर्डिंग सर्वर। उसके बाद जो है स्पेशल सर्वर कॉन्फ़िगरेशन, राइट। तो अगर कोई ऐसा सर्वर है जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, या मुझे कोई अपने हिसाब से सर्वर चाहिए कि उसमें रैम इतनी हो या स्टोरेज जो है इतनी हो, ऑपरेटिंग सिस्टम ये हो, तो वो भी आप cloud से ले सकते हैं, राइट। उसके बाद जो है बैकअप एंड रिकवरी है, तो ये एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है जो cloud में आपका डेटा है जो आपको बैकअप प्रोवाइड कराता है, रिकवरी प्रोवाइड कराता है, डिजास्टर रिकवरी प्रोवाइड कराता है कि तूफान में भी आ जाए, भूकंप भी आ जाए तो भी आपके डेटा को कुछ नहीं होगा। तो इस तरह की जो डेटा बेनिफिट हैं वो cloud के थ्रू आपको मिले मिलते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि मेरा डेटा जो है किसी भी सूरत हाल में लॉस नहीं होना चाहिए, ऐसे एक्सेसिबल हो, हो हर सिचुएशन में, तो आप cloud पे जा सकते हैं, राइट। तो ये cloud की कुछ एप्लीकेशंस हैं, राइट। इस तरह के एप्लीकेशंस में एप्लीकेशंस के केसेस में आप जो है cloud पे इस्तेमाल कर सकते हो, cloud पे आप जा सकते हो, राइट।
उसके बाद जो है नेक्स्ट है जो कुछ यहाँ पे समरी है, तो आप हम ऑलरेडी जो है इसमें पढ़ चुके हैं उसी के बारे में, तो आप एक बार इसको रीड कर लीजिएगा पॉज करके, राइट। तो आई होप ये चैप्टर भी आपको पहले की तरह पसंद आया होगा और ज़रूर मुझे बताएँ कमेंट में कि आपको कैसा लगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, बिकॉज जितना ज़्यादा शेयर होगा मुझे भी रिस्पॉन्स मिलेगा, उतना ही ज़्यादा लेक्चर मैं अपलोड करूँगा। तो अगर इस सीरीज को आपको अच्छा लग रही है तो कमेंट में ज़रूर बताएँ कि जो है ये चीज़ अच्छी लग रही है, और प्लीज़ आप कंटिन्यू रखें तो ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर अपलोड करेंगे। आप पढ़ते रहें और आप जॉब करते हैं तो ये चीज़ें ज़रूर कमेंट करें, लिख कर बताएं और कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी, आप आगे कौन सी सीरीज़ जो है पढ़ना चाहते हैं इससे रिलेटेड, सो ये आप जो है ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, राइट। सो यहाँ पे कुछ इसकी एक समरी के दो तीन पॉइंट और यहाँ पे दिए हुए हैं। बाकी thank you so much and good luck for your studies.